हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर। तो बच्चों, जैसे कि बोर्ड्स एग्जाम आपके पास में आ चुके हैं, हालांकि अभी तो 12th वालों के मैथ्स का एग्जाम तो अभी काफी दिन है, ठीक है, लेकिन जिन बच्चों ने अच्छे तरीके से साल भर पढ़ाई की है उनके लिए तो अभी काफी दिन है, लेकिन जिन बच्चों ने अभी तक सोच रहे थे कि चलो कोई नहीं लास्ट मोमेंट पर पढ़ेंगे, अब उनके लिए ज्यादा बेटा टाइम नहीं बचा हुआ है, ठीक है। बट चिंता करने की तुम्हें बात नहीं है, अगर तुम इस चैनल पर मेरी वीडियो को देख रहे हो तो इसका मतलब यह है कि कोई टेंशन की बात नहीं है, तुमने चाहे पहले पढ़ रखा है या फिर नहीं पढ़ रखा, तो मैं ये दोनों को, सबको ये बहुत हेल्पफुल होने वाला है। जिन्होंने ऑलरेडी पढ़ रखा उनके लिए रिवीजन में हेल्प करेगा, और जिन लोगों ने नहीं पढ़ा है उनके लिए ये पूरी की पूरी प्रिपरेशन करवा देगा। तो आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूं डिफरेंशियल इक्वेशन का वन शॉट रिवीजन, क्योंकि लंबे समय से आप लोगों की डिमांड थी कि सर वन शॉट रिवीजन ले आओ, ठीक है। तो वन शॉट रिवीजन के लेक्चर्स आप लोग के लिए लेकर के आ गए, एक लेक्चर में पूरा चैप्टर फिनिश, और इस तरीके से कंटिन्यूअसली जितने भी चैप्टर्स हैं आपके, जो आपके टर्म 2 के सिलेबस में आने वाले हैं Class 12 के, सबका मैं वन शॉट रिवीजन आपको करवा दूंगा, ठीक है। उसके अलावा अभी एग्जाम जैसे जैसे पास आएंगे, एक से बढ़कर एक चीज, सुपर 99 क्वेश्चंस की सीरीज जो कि ऑलरेडी आशु सर ने आप लोगों के लिए स्टार्ट कर दिया है, मैथ्स में भी वो सब चीजें आपको मिलेंगी, बेफिक्र रहो, बस जुड़े रहना हमारे साथ। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से एक बार काम करो, जल्दी से रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है, और बेल आइकन पर क्लिक कर लेना ताकि हर क्लास की नोटिफिकेशन तुम्हें टाइमली मिलती रहे। चलिए बच्चों, तो सबसे पहले डिफरेंशियल इक्वेशन में देख लेते हैं कि भाई टर्म 2 के सिलेबस में क्या-क्या आना है और क्या नहीं आना है, उन चीजों पर बात कर लेते हैं। सबसे पहले देखो बेटा, डेफिनेशन क्या होती है। डेफिनेशन वैसे तो एग्जाम में पूछी नहीं जाती कि भाई डिफरेंशियल इक्वेशन क्या होता है, उसकी डेफिनेशन क्या, वैसे तो नहीं आता, लेकिन फिर भी डेफिनेशन, ऑर्डर एंड डिग्री। तो ऑर्डर क्या होगा किसी डिफरेंशियल इक्वेशन का या उसकी डिग्री क्या होगी, इस पर बेस्ड क्वेश्चन आपके पास बनेगा। और आपको मालूम है कि 2, 3 एंड 4 मार्क्स में आपके section A B C divided है, तो डेफिनेटली 2 मार्क्स का क्वेश्चन ऑर्डर एंड डिग्री पर बन सकता है आपका, ठीक है बच्चों। अगर आप ध्यान से समझो तो यहां से क्या पार्ट है जो नहीं इंक्लूड किया गया, वो था फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है। आपके पास एक सॉल्यूशन गिवन होता था, आपसे बोलते थे कि भाई, अ, फॉर्म द डिफरेंशियल इक्वेशन जो उस इक्वेशन के से कनेक्टेड है, ठीक है बच्चों। तो वो वाला form, formation of differential equation आपका डिलीटेड है, तो उसके क्वेश्चन सॉल्व करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। उसके बाद बात करते हैं जनरल एंड पर्टिकुलर सॉल्यूशन। भाई कुछ सॉल्यूशन होते हैं, मतलब कि ऐसी फंक्शन जो डिफरेंशियल इक्वेशन को सेटिस्फाई करें, वो आपके सॉल्यूशन होते हैं। तो इसमें दो टाइप के सॉल्यूशन पर हम बात करते हैं, first is general solution and the second one is arbitrary, आपका पर्टिकुलर सॉल्यूशन क्या होते हैं, जनरल क्या होते हैं, पर्टिकुलर सॉल्यूशन, इन सभी पर हम अभी बात करने वाले हैं। चलो, solution of differential equation by method of separation of variables, बहुत ही आसान है, ठीक है। वेरिएबल्स को अलग-अलग करके हम उनको अलग-अलग इंटीग्रेट करके सॉल्व करते हैं, ठीक है। Solution of homogeneous differential equation, एक सिंगल टाइप के कुछ क्वेश्चन है, सेट ऑफ प्रॉब्लम्स है, तो उन्हीं पर बेस्ड वैसे ही क्वेश्चन आते हैं, उसी तरीके से आपको प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो कुछ क्वेश्चन मैं आपको करवा दूंगा, बाकी के सारे क्वेश्चन आप उसी के तरीके से सॉल्व कर सकते हो। मतलब कि इस लेक्चर को देखो और बाकी जो क्वेश्चन है उनकी प्रैक्टिस कर लो, आपके लिए बन जाएगा। एग्जाम का एक क्वेश्चन नहीं बचेगा, ये गारंटी है। चलिए देन बच्चों आता है solution of linear differential equation of the type dy by dx plus py equal to q। हालांकि q यहां पर लिख देना चाहिए था, अलग से नहीं जाता तो बेटर रहता। चलो इक्वल टू क्यू ऐसा लिख लो, है ना, इसको मैं हटा देता हूं। चलो बेटा इस तरीके से, तो इस फॉर्म का डिफरेंशियल इक्वेशन जिसको हम लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन बोलते हैं, इस टाइप के डिफरेंशियल इक्वेशन गारंटीड एक क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा पक्का, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व, तो मतलब कि अगर मैं बात करूं कि क्या-क्या क्वेश्चन आने वाला है तुम्हारे एग्जाम में, तो एक क्वेश्चन ऑर्डर एंड डिग्री से तुमको मिल सकता है यहां पर, ठीक है। दूसरा solution of linear differential equation, इससे बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये मिल सकता है। बाकी अगर मैं बात करूं तो थोड़े से कम चांसेस है, वैसे पढ़ेंगे हम होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन का, ठीक है। तो सैंपल पेपर के पैटर्न को देखो तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से लग रहा है कि शायद यहां से और यहां से बनेगा, बट पढ़ना तो हमें सारा ही है, ठीक है। बाकी आप थोड़ा सा एग्जाम के टाइम से पहले थोड़ा सा ज्यादा रिवाइज कर लेना, ओके। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले what is the differential equation, क्या होते हैं डिफरेंशियल इक्वेशन? भाई एक सिंपल सी बात है, इक्वेशन का मतलब क्या होता है, जहां पर वेरिएबल्स इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है, और इक्वल का साइन होता है। लेकिन डिफरेंशियल इक्वेशन की बात कर रहा है तो जहां पर दो टाइप के वेरिएबल इन्वॉल्व हो, first is independent variable and the second one is dependent variable. और इंडिपेंडेंट वेरिएबल के रिस्पेक्ट में डिपेंडेंट वेरिएबल का डेरिवेटिव, अगर ये टर्म्स किसी इक्वेशन में इन्वॉल्व है तो ऐसे इक्वेशन को हम डिफरेंशियल इक्वेशन बोलते हैं। तो डेफिनेशन लिखिए, an equation involving derivatives of the dependent variable with respect to independent variable is called differential equation. कोई भी एग्जांपल ले लो, फॉर एग्जांपल मैंने यहां पर लिख दिया आपका dy by dx, ठीक है बच्चों, प्लस में वन अपॉन एक्स इंटू में y इक्वल टू आपके पास एक्स स्क्वायर, ठीक है। इस तरीके से मैंने आपके पास एक इक्वेशन लिख दिया। तो ये क्या हो गया बच्चों, यहां पर x आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। कैसा वेरिएबल है बेटा, इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है, ठीक है। Y आपके पास डिपेंडेंट वेरिएबल होता है, ठीक है बच्चों, y आपका यहां पर डिपेंडेंट वेरिएबल। तो इंडिपेंडेंट वेरिएबल के रिस्पेक्ट में डिपेंडेंट वेरिएबल का डेरिवेटिव और ये इस टाइप से जो फंक्शन, जो इक्वेशन बनते हैं उनको हम डिफरेंशियल इक्वेशन बोलते हैं, है ना। तो ये बेसिकली यहां पर हम आपका पढ़ने वाले हैं इस टाइप के क्वेश्चन, यानी कि इनके सॉल्यूशन पर हम बात करेंगे, इन्हीं पर हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो डेफिनेशन क्लियर है, फर्स्ट पार्ट कंप्लीट। नेक्स्ट आता है आपके पास ऑर्डर ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन, जो कि मैंने बोला कि टू मार्क्स में यहां से क्वेश्चन बन सकता है।
तो भाई क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले पता तो हो कि ऑर्डर का मतलब क्या है। वो वाला ऑर्डर थोड़ी है जो जज साहब देते हैं, ऑर्डर ऑर्डर, वो ऑर्डर नहीं है बेटा। ये है डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर, जो कहता ये है कि आपके पास जो डिफरेंशियल इक्वेशन है उस डिफरेंशियल इक्वेशन में जो हाईएस्ट ऑर्डर का डेरिवेटिव है, है ना, हाईएस्ट ऑर्डर ऑफ डेरिवेटिव थोड़ा सा समझ लेते हैं। For example dy by dx represent, जैसे कि यहां पर वेरिएबल y को एक बार डिफरेंशिएट किया तो इसको फर्स्ट ऑर्डर बोलते हैं, ठीक है। अगर मैं इसको दो बार डिफरेंशिएट कर दूं यानी कि d2y by dx2, ये सेकेंड ऑर्डर कहला रहा है, क्योंकि वेरिएबल y को x के रिस्पेक्ट में दो बार डिफरेंशिएट किया गया। उसी तरीके से बच्चों अगर मैं वेरिएबल y को x के रिस्पेक्ट में तीन बार डिफरेंशिएट कर देता हूं तो ये थ्री ऑर्डर का डेरिवेटिव कहलाता है। ऑर्डर मतलब कि इंडिपेंडेंट जो डिपेंडेंट वेरिएबल है उसको x के रिस्पेक्ट में कितनी बार डिफरेंशिएट किया गया है इसके बारे में बता रहा है, ठीक है बच्चों। तो dy by dx, d2y by dx2, d3y upon dx3 denotes the first, second and third order, ठीक है, ये ये डिनोट करते हैं। तो किसी डिफरेंशियल इक्वेशन में जो डिपेंडेंट वेरिएबल है उसको हाईएस्ट कितनी बार पूरे इक्वेशन में डिफरेंशिएट किया गया, वो हाईएस्ट ऑर्डर को हम ऑर्डर ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन बोलते हैं। वो क्या डिनोट करता है? पूरे डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर डिनोट करता है। ये बात समझ में आ गई? अगर समझ में आ गई तो आओ एक क्वेश्चन देखते हैं जो प्रीवियस में पूछा गया आपके पास। अच्छा चलो क्वेश्चन पहले देख लें, आ जाओ। फॉर एग्जाम्पल, अच्छा कह रहा है कि ऑर्डर एंड डिग्री दोनों समझ लो, चलो कोई बात नहीं, तो मैं काम कर देता हूँ, एक एग्जाम्पल तुमको दे देता हूं। फॉर एग्जाम्पल कि d2y upon d x two, ठीक है बच्चों, प्लस में dy upon d x plus में three of y equal to, ठीक है, प्लस में three of y equal to five of x, मान लो इस तरीके से आपके पास दे दिया, ठीक है। ये आपके पास एक डिफरेंशियल इक्वेशन है, ठीक है बच्चों। अब इस डिफरेंशियल इक्वेशन में सबसे पहला टर्म है d two y upon d x two, मतलब कि y को दो बार डिफरेंशिएट किया गया, तो ऑर्डर टू, यहां पर ऑर्डर ऑर्डर वन, यहां पर डिफरेंशिएट किया नहीं गया, ये ऐसे, ठीक है बच्चों। तो यहां पर हाईएस्ट ऑर्डर क्या है? टू है, क्योंकि y को सबसे ज्यादा दो बार डिफरेंशिएट किया गया। तो इस पूरे डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर क्या कहलाएगा आपके पास? टू। इस पूरे डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर क्या हो गया बच्चों? टू हो गया, ठीक है। तो इसी तरीके से हम ऑर्डर बता देते हैं डिफरेंशियल इक्वेशन का। तो ऑर्डर निकालना तो बहुत ही आसान है, इसमें कोई दो राय नहीं है, बहुत ही इजीली निकाल सकते हो। चलो अब नेक्स्ट चीज आती है डिग्री ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन, जिसमें गलती करते हैं ढेर सारे बच्चे, यहां पर फंस जाते हो। तो क्वेश्चन जो बनेगा ना तुम्हारे पास, सिर्फ ऑर्डर निकालने को तो क्वेश्चन नहीं आएगा, इस बात की गारंटी है। क्वेश्चन में या तो डिग्री पूछेगा या फिर ऑर्डर एंड डिग्री दोनों पूछेगा। तो याद रखना डिग्री थोड़ा सा और फोकस के साथ ध्यान से समझ लो। क्या है भाई, Degree of a differential equation is defined if it is polynomial equation in the derivative, है ना। पॉलिनोमियल इक्वेशन का मतलब समझ रहे हो ना क्या होता है कि भाई मतलब कि पावर जो डेरिवेटिव है उनकी जो पावर है वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में, पहले टू फिफ्थ वन, जैसे कि यहां पर आप देख सकते हो, है ना, टू वन इस तरीके से, है ना, सेकंड ऑर्डर फर्स्ट ऑर्डर, ये आपका कहलाता है एक तरीके से क्या बच्चों, इसको हम बोलते हैं आपका कि ये पॉलिनोमियल के फॉर्म पर है, ठीक है बच्चों। तो बोल रहा है कि degree of differential equation defined तभी डिफाइंड होगा if it is a polynomial equation in derivative, जब वो डेरिवेटिव में आपका एक पॉलिनोमियल के फॉर्म पर हो, ठीक है बच्चों। चलिए, और degree of a differential equation is the highest power positive integer only of the highest order derivative. अब किसी डिफरेंशियल इक्वेशन में जो हाईएस्ट ऑर्डर का डेरिवेटिव है, उस हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव की जो पावर है उसको हम क्या बोलते हैं बच्चों, डिग्री बोलते हैं। एक छोटे से एग्जांपल से, फॉर एग्जांपल मैंने लिख दिया d two y upon d x two, ठीक है बच्चों, प्लस में d y upon d x plus में प्लस में यहां पर लिख दिया मैंने आपके पास two of y equal to मान लो एक्स, ठीक है, और यहां पर एक चीज और लिखा दी मैंने ऐसे पावर टू, तो ये क्या है d two y by d x two, इसके पावर में कुछ भी नहीं है तो मतलब यहां पर वन देखेंगे, ये dy by D x है, इसके पावर में टू है, ये वाई है, एक्स है, तो हाईएस्ट, तो यहां पर अगर देखा जाए तो सबसे पहले तो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कौन सा है, हाईएस्ट ऑर्डर है d two y by d x two, और हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव की जो पावर आपको दिख रही है उसको हम पूरे डिफरेंशियल इक्वेशन की डिग्री बोलते हैं। तो इस डिफरेंशियल इक्वेशन की जो डिग्री होगी, ठीक है बेटा, इसकी डिग्री क्या होगी आपके पास वन, और कई बार बच्चे जल्दबाजी में टू लेकर के चले आते हैं। ये नहीं देखना है कि सबसे बड़ी डिग्री क्या है, सबसे बड़ी पावर क्या है, ना, जो सबसे बड़ा ऑर्डर है, है ना, जो ऑर्डर है सबसे हाईएस्ट उसकी डिग्री क्या है, है ना, तो d two y by d x two के पावर में क्या है वो डिफरेंशियल इक्वेशन की डिग्री कहलाएगा। ओके बच्चों, तो ये चीज हमको यहां पर थोड़ा सा ध्यान में आपका रखनी है। Is it clear और नॉट? आगे समझ में? अब फटाफट से इस पर based previous year question solve कर लेते हैं जो कि आपके एग्जाम्स में आए हैं, फिर ये टॉपिक आपका ऑर्डर एंड डिग्री वाला खत्म हो जाता है, ठीक है। चलिए, तो जी पहला क्वेश्चन आ गया आपके सामने जो कि एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का है और प्रीवियस में कई बार ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी आया है। क्वेश्चन ये बोलता है आपसे कि the order and degree of a differential equation, इस डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर एंड डिग्री बताना है आपको। तो जैसे ही आपकी नजर पड़ी तो सबसे पहले आपकी नजर क्या चीज पड़ी कि भाई हमारे पास जो लिखा हुआ है कुछ ऐसे लिखा हुआ है, ध्यान समझना कि वन प्लस में d y by d x whole power यहां पर टू है इक्वल टू आपके पास डी टू वाई अपॉन में डी एक्स टू है। चाहो तो तुम इस पूरे टर्म को L H S R H S में ले जाओ तो तुम ऐसे लिख सकते हो कि d two y upon d x two और माइनस में dy upon d x का whole of square and minus में वन इक्वल टू जीरो। इस फॉर्म पर तुमने लिख लिया। अब तुम यहां पर देख सकते हो कि भाई हाईएस्ट ऑर्डर वाला डेरिवेटिव कितना है, हाईएस्ट कितनी बार डिपेंडेंट वेरिएबल को डिफरेंशिएट किया गया, दो बार किया गया, तो इसका ऑर्डर क्या हो गया बेटा, इसका ऑर्डर आपके पास टू हो गया। हाईएस्ट ऑर्डर वाले डेरिवेटिव की पावर कितनी है, उसकी पावर पर जब आपकी नजर पड़ी तो देखा क्या कुछ नहीं है, तो पावर वन लेकर के चलेंगे, तो इस डिफरेंशियल इक्वेशन की जो डिग्री हो गई बेटा आपके पास वो क्या आ गई, वन आ गई। ठीक है, तो इस तरीके से आपसे ऑर्डर एंड डिग्री पूछ सकता है। ठीक है, ये बहुत ही सिंपल टाइप का क्वेश्चन था, है ना। ऐसे ही क्वेश्चन में मुझे नहीं लगता कि किसी भी बच्चे से गलती होने के चांसेस हैं। अगर गलती हुई तो समझ लेना हाथ ऐसे निकल करके आएगा मेरा, समझ गए। चलिए, तो ये ऑर्डर हो गया, ये डिग्री हो गई। इज इट क्लियर? फटाफट से बता दो एक बार जल्दी से, समझ में आ गया? चलो अब और क्वेश्चन पर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, the degree of the differential equation. इस डिफरेंशियल इक्वेशन की हमें डिग्री बतानी है। केवल डिग्री की बात कर रहा है, ऑर्डर की बात कर, चलो हमसे तो डिग्री पूछ रहा है, लेकिन मैंने बोला है कि एग्जाम में ऑर्डर और डिग्री दोनों पूछी जाएगी। तो एक काम करो, आप बताओ कि इस डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर क्या है। ऑर्डर एंड डिग्री दोनों बताना है बेटा, कमेंट बॉक्स तुम्हारे लिए इसीलिए खुला हुआ है। तो बताओ ऑर्डर क्या होगी एंड डिग्री क्या होगी, सोचो जल्दी से आंसर करो, है ना, जल्दी से आंसर करो। ठीक है बच्चा, फटाफट से ऑर्डर, ऑर्डर की बात कर रहे हैं ना सबसे पहले तो देखो पूरे डिफरेंशियल इक्वेशन में हाईएस्ट ऑर्डर का डेरिवेटिव क्या है। यहां पर है d two y by d x two, फिर dy by d x, फिर dy by d x, मतलब कि मैक्सिमम दो बार डिफरेंशिएट किया गया। ऑर्डर तो आपके पास टू हो गया, ऑर्डर इसका टू हो गया क्योंकि दो बार डिफरेंशिएट किया गया मैक्सिमम, तो ऑर्डर टू हो गया। अब डिग्री की बात करेंगे तो अब आप में से ढेर सारे बच्चों ने देखा कि अरे वाह वाह, यहां पर हाईएस्ट ऑर्डर वाले डेरिवेटिव की डिग्री कितनी है, टू है, तो इसका मतलब है डिफरेंशियल इक्वेशन की डिग्री भी टू होगी, और उन्होंने टू लिख दिया, चौड़े होकर के आ गए। वाह भाई वाह, दो नंबर के क्वेश्चन में पूरे मार्क्स मिलेंगे। लेकिन ये तुमने कर दी यहां पर गलती, यहां पर तुमने क्या बना दी, मिस्टेक बना दी, ये गलती कर दी, है ना, ये गलती से मिस्टेक हो गया तुमसे। और क्या गलती हो गई, क्योंकि सबसे पहली कंडीशन थी कि कोई डिफरेंशियल इक्वेशन की डिग्री तब डिफाइंड होती है जब वो डेरिवेटिव्स के टर्म्स में एक पॉलिनोमियल हो, जो पॉलिनोमियल फॉर्म करता हो डेरिवेटिव के लिए। लेकिन अगर आप यहां पर देखो तो ये जो टर्म आपको दिख रहा है x sine dy by dx, यहां पर डेरिवेटिव अगर देखा जाए तो मतलब कि साइन जो है वो फंक्शन ऑफ डेरिवेटिव हो गया, sine is the function of dy by dx. यहां पर ये पॉलिनोमियल फॉर्म नहीं कर रहा, तो इसकी डिग्री डिफाइंड नहीं होगी। तो बेटा जी आंसर क्या बनेगा, इसका आंसर बनेगा कि डिग्री नॉट डिफाइंड। डिग्री बेटा क्या बनेगी, डिग्री बनेगी यहां पर नॉट डिफाइंड। नोट कर लेना, डिग्री क्या बनेगी तुम्हारे पास, नॉट डिफाइंड, इसकी डिग्री डिफाइंड नहीं होगी। इज इट क्लियर?
आगे समझ में, यहां पर गलती करने से बचना है, है ना। कहीं पर भी इस तरीके का देख लो, e to the power dy by dx या फिर sine dy by dx, ऐसा कुछ भी देख लो, या फिर कॉस, कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के रिस्पेक्ट में देख लो, cos dy by dx, ऐसा कुछ देख लो, या फिर लॉग और यहां पर dy by dx, ऐसा कुछ भी नजर में पड़ जाए ना तो समझ लेना डिग्री भाई साहब डिफाइंड उसकी नहीं होगी। क्लियर है? ये नजर में मार लेना ऐसा कुछ। और मेरे बताऊं ना, क्वेश्चन अगर आएगा तो इनमें से कुछ ना कुछ मिल जाएगा। हो सकता है कि as it is same question तुमको एग्जाम में भी देखने को मिल जाए। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है the degree of the differential equation. Next question है, ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा पॉपुलर क्वेश्चन है। मतलब कि एक बार की बात करूं कि जब मैं अपना ग्रेजुएशन कर रहा था, है ना, मैंने मतलब कि बैचलर इन साइंस किया हुआ है, वहां पर एक बार मैंने मास्टर्स के लिए अप्लाई किया हुआ था, मास्टर्स के लिए अप्लाई किया था बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, वहां पर मैं मास्टर्स करने जा रहा था। तो उस टाइम पर मैंने पेपर जब दिया, एंट्रेंस एग्जाम दिया, वहां पर यह क्वेश्चन पूछा गया था। समझ रहे हो, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का क्वेश्चन आपको मास्टर्स लेवल के एग्जाम के एंट्रेंस एग्जाम में पूछ रहा है, तो ये तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत पॉपुलर, ठीक है। तो बोर्ड्स के लिए भी है और सब जगह के लिए है बच्चा, ठीक है। तो क्वेश्चन है the degree of the differential equation 1 plus dy by dx की पावर 2 पूरे ब्रैकेट की power three by two equal to d two y by d x two. अब यहां पर बच्चों के दिमाग में आएगा सर ऑर्डर की बात करें तो ऑर्डर क्या होगा, ऑर्डर सोच लो पहले तो। ऑर्डर देख करके कुछ बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा हाँ जी सर हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव तो 2 है, तो बिल्कुल सही बेटा, ऑर्डर बताने में तो मुझे भी मालूम है कि तुमसे गलती नहीं होती है, लेकिन तुम फंसते हो डिग्री बताने में। अब डिग्री में बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा सर इसकी डिग्री डिफाइन नहीं होगी। मैं पूछूं क्यों भाई, क्यों डिफाइन नहीं होगी? एक्चुअल में सर ऐसी बात है कि यहां पर रैशनल नंबर हो गया पावर में, पावर में थ्री बाई टू, और पॉलिनोमियल की डेफिनेशन मैंने नाइन्थ क्लास में पढ़ी थी, उसमें तो बताया गया था कि पॉलिनोमियल में जो वेरिएबल होता है उसकी पावर हमेशा होल नंबर होती है। तो सर यहां तो थ्री बाई टू है, मामला गड़बड़ है। मैं कहूंगा थमा, क्या बोलेंगे, थम जाओ। आओ देखते हैं, अगर मैं यहां पर इसको इस तरीके से लिख लूं कि भाई ये समझे ना थोड़ा सा, वन प्लस में dy by D x का होल स्क्वायर पावर में यहां पर थ्री बाई टू है is equal to d two y by d x two. थोड़ा सा एक काम करते हैं, थोड़ी सी हम करेंगे कलाकारी। हमने क्या किया, इसकी भी, इसका भी स्क्वायर कर दिया और L H S R H S दोनों साइड का स्क्वायर कर दो। अगर मैं L H S R H S दोनों साइड का स्क्वायर कर दूंगा तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा तुम्हारे पास वन प्लस में dy by D x की पावर 2 और होल पावर यहां पर थ्री बाई टू है, यहां से टू कैंसिल, पावर 3 बचेगा और इस साइड पर आएगा तुम्हारे पास d two y by d x two की पावर 2। अब देखो, अब तो काम बन गया, क्योंकि यहां पर अब तुम ओपन कर लोगे तो क्यूबिक है, है ना, पावर 3 है, तो अब बाइनोमियल एक्सपेंशन तो मालूम ही है कि a plus b to the power three open करोगे तो बनेगा। यहां पर d two y by d x two की पावर अब बन गई टू, तो ये बन गया यहां पर क्या, अब हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव की जो पावर है वो आपके पास टू है। तो इस डिफरेंशियल इक्वेशन की अब अगर मैं डिग्री की बात करूं तो इसकी डिग्री क्या बन गई बेटा, इसकी डिग्री भी बन गई टू। तो ऑर्डर टू और डिग्री भी टू, दोनों चीज यहां पर क्या आएगी बेटा, टू और टू निकल करके आएगी। इज इट क्लियर हो गया? चलो, तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, अच्छे से समझ लो क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं तुमसे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the degree of the differential equation. Directly देख करके बताओ, d two y by d x two plus में d y by d x power three plus में six y to the power five. Highest order वाला डेरिवेटिव है d two y by d x two, उसकी पावर कितनी है, वन है, तो इसकी डिग्री क्या हो जाएगी बेटा, इसकी डिग्री आपके पास आ जाएगी वन। ठीक है बच्चा, चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The order and degree of the differential equation, यहां पर इसकी ऑर्डर भी बताना है, डिग्री भी बताना है। तो हाईएस्ट ऑर्डर वाला डेरिवेटिव है d three y by d x three, तो इसका ऑर्डर हो जाएगा आपके पास कितना बेटा, थ्री हो जाएगा। और डिग्री की बात करूंगा तो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव की जो पावर है वो डिग्री होती है, तो इसकी डिग्री क्या बन जाएगी बेटा, इसकी डिग्री बन जाएगी आपके पास टू। क्लियर है बच्चों, इसकी डिग्री बन जाएगी आपके पास टू। तो ये ऑर्डर थ्री डिग्री टू, क्लियर है, आगे समझ में? तो इस टाइप से क्वेश्चन आपसे पूछता है। चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से सॉल्व करते हैं। ये वाले क्वेश्चन में ढेर सारे बच्चे गलती करते हैं, तो एक बार इसको सॉल्व करो, उसके बाद आगे बढ़ जाएंगे। The order and degree of the differential equation खुद से सॉल्व करिए, कमेंट बॉक्स में अपना आंसर लिख करके बताओगे। D two y by d x two plus में dy by d x की whole power one by four plus में x to the power one by five equal to zero respectively. अब हमें यहां पर क्या बताना है कि इसका ऑर्डर और डिग्री दोनों चीजें बतानी है। फटाफट से आंसर करो कमेंट बॉक्स में, ठीक है। सॉल्व करो, खुद भी सॉल्व करोगे तब आएगा कॉन्फिडेंस, ठीक है, ऐसे थोड़ी आता है, कॉन्फिडेंस आता है जब हम खुद से क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। चलिए सॉल्व करिए, फटाफट से सॉल्व करो। हो गया? कुछ दिमाग में आ रहा है? फंस रहे हो? आराम से सोचो, बिल्कुल रिलैक्स होकर के। यार भसड़ थोड़ी पालनी है, है ना, चिंता थोड़ी करनी, टेंशन थोड़ी लेनी, आराम से सोचो, रिलैक्स होकर के। चलिए यहां पर अगर आप देखो तो सबसे पहली बात आपके माइंड में जो आ रहा होगा वो ये बात है कि सर ऑर्डर की अगर मैं बात करूं तो ऑर्डर तो हमको टू नजर आ रहा है, ऑर्डर तो टू नजर आ रहा है, बट अगेन डिग्री की बात करें तो डिग्री में कंफ्यूजन लग रहा है। वो क्या कंफ्यूजन लग रहा है, ऐसे देखो, थोड़ा सा दिमाग लगा करके सोचना, ठीक है, कि d two y by d x two है प्लस में dy by d x की whole power one by four, फिर एक्स की पावर आपके पास वन बाई फाइव है, है ना। तो पहली बात यहां पर डिपेंडेंट वेरिएबल है y और इंडिपेंडेंट वेरिएबल है x। तो y और y की डेरिवेटिव, इनकी पावर, क्योंकि डेरिवेटिव के रिस्पेक्ट में पॉलिनोमियल होना जरूरी है, है ना। X के रिस्पेक्ट में फर्क नहीं पड़ता क्योंकि x तो इंडिपेंडेंट है, y और उसके डेरिवेटिव उसके लिए पॉलिनोमियल होना जरूरी है। तो अगर आप यहां पर एक चीज छोटी सी सोचो कि मैंने इसको ऐसे लिख दिया कि dy by dx की power one by four equal to, इधर पे माइनस में ले गए, ये बन गया आपके पास d two y by d x two, ठीक है, और ये बन गया माइनस में x की पावर वन बाई फाइव। ये x है, x से कोई फर्क नहीं पड़ता कि x की पावर कोई रैशनल नंबर है, y की पावर होती तो टेंशन की बात होती कि y और y के डेरिवेटिव के रिस्पेक्ट में पॉलिनोमियल होना चाहिए था, यहां पर कोई दिक्कत नहीं है। चलो अब क्या करेंगे, इसकी होल पावर फोर कर दो और इसकी भी होल पावर फोर कर दो। ये बेसिकली माइनस को कॉमन निकाल लोगे तो पॉजिटिव आ जाएगा। तो यहां पर जो आपके पास बचेगा वो ये बचेगा कि dy by dx, ठीक है, और one by four power four cancel out, केवल बचेगा dy by dx, और यहां पर बचेगा आपके पास सिंपल सा d two y by d x two और माइनस में x की power one by five whole power four. अब ये फिर से बाइनोमियल बन गया। अब एक्सपेंड करोगे तो अब तुम खुद सोच सकते हो कि ये जो आपका फर्स्ट टर्म है इसकी हाईएस्ट पावर कितनी जाएगी, फोर जाएगी। तो बेटा ऑर्डर तो टू था, अब डिग्री की अगर मैं बात करूं तो अब इसकी डिग्री क्या बनेगी बेटा, फोर बनेगी। इसकी डिग्री क्या बन जाएगी, इसकी डिग्री आपको फोर बन जाएगी। क्लियर है? चलिए, तो इसकी डिग्री क्या बन गई बेटा, फोर बन गई। ओके, आगे समझ में? चलो इस तरीके से बाइनोमियल में कन्वर्ट किया। X की पावर भले ही रैशनल रहे, x की पावर भले ही रैशनल रहे, डजंट मैटर। differential equation की डिग्री तब डिफाइंड होगी जब वेरिएबल y और y के जो डेरिवेटिव है, y is the dependent variable, तो जब y डिपेंडेंट वेरिएबल के लिए बात कर रहे हैं तो वो और उसके डेरिवेटिव आपके लिए पॉलिनोमियल होने चाहिए थे। क्या होने चाहिए, पॉलिनोमियल के फॉर्म पर, यानी कि पावर टू फिर उसका कोई डेरिवेटिव, ठीक है, उस फॉर्म पर। तो इसमें कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, इसका ऑर्डर टू डिग्री फोर रहेगी। क्लियर है, आगे समझ में? चलिए, तो इस टाइप के बहुत क्वेश्चन पूछते हैं आपके यहाँ पर। चलिए बेटा, तो यहां तक ऑर्डर एंड डिग्री खत्म होता है आपके पास। अब इसके अलावा एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा। इससे ज्यादा टफ प्रॉब्लम तो मैं एग्जाम में पूछ ही नहीं सकता, ठीक है, ये मान के चलो। ओके, जितना मैंने बता दिया इन क्वेश्चन को एक बार वापस से री रिवाइज करना और इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन एक्सरसाइज के सब सॉल्व कर डालना, बाहर से कुछ भी नहीं आएगा। ओके, क्लियर है? चलो नेक्स्ट है बच्चों, general and particular solution of differential equation. General solution ऐसा सॉल्यूशन को बोलते हैं, मतलब कि डिफरेंशियल कि किसी सॉल्यूशन में जो differential equation को सेटिस्फाई कर रहा है उसमें उतने ही आर्बिट्रेरी कांस्टेंट हो जितना differential equation का ऑर्डर है।
जितने ऑर्डर के डिफरेंशियल इक्वेशन उसके सॉल्यूशन में अगर उतने ही आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है तो ऐसा सॉल्यूशन जनरल सॉल्यूशन कहलाता है। और सॉल्यूशन की डेफिनेशन एक सिंपल सी बात मैंने आपको बताई, चाहे कोई लीनियर इक्वेशन है या लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है, यानी कि जब डिफरेंशियल इक्वेशन की बात करें तो ऐसा फंक्शन, ऐसे फंक्शन जो डिफरेंशियल इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे वो सॉल्यूशन होंगे, ठीक है। तो अगर उस फंक्शन में जितने डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर है उतने ही आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है तो जनरल सॉल्यूशन। और अगर किसी सॉल्यूशन में एक भी आर्बिट्रेरी कांस्टेंट नहीं है, यानी कि बाय गिवन कुछ इनिशियल कंडीशन, कुछ इनिशियल कंडीशन के गिवन होने पर हमने उन आर्बिट्रेरी कांस्टेंट को एलिमिनेट कर दिया, गायब कर दिया, तो वो सॉल्यूशन आपका क्या कहलाता है, पर्टिकुलर सॉल्यूशन कहलाता है। क्लियर हो गया बच्चों? तो ये डेफिनेशन है। A relation between involved variable which satisfy the given differential equation is called its solution. The solution which contains as many arbitrary constant as the order of the differential equation is called the general solution. जितना ऑर्डर उतने डेरिवेटिव, है ना, जितना ऑर्डर उतने आर्बिट्रेरी कांस्टेंट, वो क्या होगा, डिफरेंशियल इक्वेशन का आपका सॉल्यूशन होगा, जनरल सॉल्यूशन, ठीक है। And the solution free from arbitrary constant, और ऐसे सॉल्यूशन जो कि आर्बिट्रेरी कांस्टेंट से फ्री है, ठीक है, तो वो हमारे पास क्या होंगे, पर्टिकुलर सॉल्यूशन। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूं कि y equal to a e to the power x plus में b e to the power minus x, ये आपके पास दे रखा है, है ना। लेट सपोज ये किसी डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन है, तो इस इस सॉल्यूशन को देखकर क्या आप बता सकते हो कि कितने ऑर्डर वाले डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन होगा, क्योंकि यहां पर a एक आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है और दूसरा आर्बिट्रेरी कांस्टेंट b है, तो ये टू डिग्री वाले, सॉरी टू ऑर्डर वाले डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन होगा। कितने ऑर्डर वाले, टू ऑर्डर वाले, ठीक है। तो अब भले ही इसका सॉल्यूशन आप निकालो, लेकिन अब चूंकि फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन हट गया है तो अब इसकी हम बात नहीं करते, अदरवाइज इसको डिफरेंशिएट करके हम ए और बी की, मतलब कि डिफरेंशिएट करके हम डेरिवेटिव आपका डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म करते हैं और निकल के आता वो टू ऑर्डर का, ठीक है। बट वो फॉर्मेशन हट चुका है तो अब इस पर हम बात ज्यादा नहीं करेंगे, ठीक है। तो चलिए, हमें ज्यादा फोकस परेशान नहीं होना डेफिनेशन पर, क्योंकि डेफिनेशन तो भले समझ में आए चाहे ना, इस बात की गारंटी है कि क्वेश्चन तुमसे सॉल्व हो जाएंगे। जी हाँ, पक्का। तो मैं डेफिनेशन समझ में ना आए लेकिन फिर भी क्वेश्चन सॉल्व होने की गारंटी है। आ जाओ देखते हैं। तो भाई पहला क्वेश्चन जो आपके सामने है जैसे कि ये है, find the particular solution. Directly पूछ लिया आपसे, find the particular solution of the differential equation satisfying the given condition dy by dx equal to y tan x। हाँ जी, तो पहला क्वेश्चन ही आपका वेरिएबल सेपरेबल पर बेस्ड है, जो कि इस टाइप का होता है। अगर कोई differential equation f y into में dy equal to f of x into में d of x। किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन को अगर मैं इस फॉर्म पर कन्वर्ट कर लूं, f y d y equal to f x d x, इस फॉर्म पर कन्वर्ट कर लूंगा, तो ऐसा डिफरेंशियल मतलब कि ये जो मेथड है, इस मेथड को हम क्या बोलते हैं, वेरिएबल सेपरेबल। ठीक है बच्चों, तो जैसे कि इधर पर आप देख सकते हो एक चीज, चलिए तो यहां पर क्या दिया है, dy by D x, एक सेकेंड रुकना, हाँ जी, dy by d x equal to आपके पास है y tan x। ठीक है बच्चों, dy by d x equal to y tan x. Okay, तो यहां से अगर हम देखें तो क्या बनेगा, सबसे पहले तो ये जो वेरिएबल y इसको डिनोमिनेटर में ले आओ तो dy upon में बन जाएगा y, और tan x को एज इट इज रखा, ठीक है बच्चों, और dx को न्यू इधर लेके जाओ तो बन गया dx। तो क्या बन गया, fy अपॉन में fy dy into में fx dx का फॉर्म बन गया। यहां पर देखना ये क्या बन गया, fy into dy equal to f x into में dx का फॉर्म बन गया। ठीक है बेटा, यही फॉर्म दिख रहा है। यहां पर फंक्शन ऑफ y क्या है, वन अपॉन वाई, और फंक्शन ऑफ x क्या है, टेन ऑफ एक्स। चलिए, तो ये तुम्हारा सबसे आसान तरीका है, पहली बात तो वेरिएबल सेपरेबल। आ जाओ, अब यहां पर क्या करेंगे, इसको हम क्या करेंगे, एलएचएस और आरएचएस को दोनों को इंटीग्रेट कर देंगे। क्या कर देंगे मैं, इंटीग्रेट। तो इंटीग्रेट dy अपॉन में y बन गया और इक्वल टू ये बन जाएगा आपके पास integration tan of x into में आपके पास d of x। ठीक है बच्चों, चलिए तो ये क्या बन गया आपके पास, dy अपॉन y बन जाएगा लॉग y। ठीक है बच्चों, नोट करते चलना, dy अपॉन y क्या बन जाएगा, लॉग y, ओके, और यहां पर बन जाएगा आपके पास tan x dx, क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपके पास माइनस में लॉग कॉस x, माइनस में लॉग कॉस x और प्लस में आपके पास यहां पर चाहो तो लिख लो लॉग c। ठीक है, ये बेसिकली हम क्या करते हैं कि जिस ऑर्डर में हमको सॉल्यूशन आ रहा होता उसी ऑर्डर का, उसी टाइप का, है ना, उसी टाइप का हम आर्बिट्रेरी कांस्टेंट ले लेते हैं। तो ये बेसिकली लॉग सी जो हमने लिया ये आपका आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है। क्यों लिया लॉग में, क्योंकि यहां भी लॉग था, यहां भी लॉग था, यहां भी लॉग था, इसलिए हमने ले लिया। क्लियर है, कोई दिक्कत? चलो अब तुम चाहो तो वैसे तो माइनस में लॉग कॉस एक्स भी लिख सकते हो, या फिर अब कुछ बच्चों के मन में आ रहा होगा कि सर हमने तो क्वेश्चन जब सॉल्व किया था तो लॉग सेक एक्स से लिखा था, तो बेटा तुम चाहे माइनस लॉग कॉस एक्स से लिखो या लॉग सेक एक्स से लिखो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, इस तरह के लिखो, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अब बेसिकली तुम देखोगे तो ये बनेगा लॉग y बराबर log m plus log n, क्या बनेगा, लॉग c इंटू में आपके पास बन जाएगा sec ऑफ x। अब अगर तुम एलएचएस और आरएचएस दोनों तरफ का एंटी लॉग ले लेते हो तो y इज इक्वल टू आएगा तुम्हारे पास c इंटू में sec ऑफ x। क्या बनेगा, y is equal to c into में sec ऑफ x। ये तुम्हारे पास क्या आ गया, नोट कर लेना, y इंटू में आपके पास c इंटू में sec ऑफ x आ गया। क्लियर है? ये तुम्हारे पास सॉल्यूशन आया। सिंपल सा देखो, यहां पर केवल एक आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है और गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन भी कितने ऑर्डर का था, फर्स्ट ऑर्डर का था। तो जितना ऑर्डर उतना ही हमको ए, उतने ही आर्बिट्रेरी कांस्टेंट मिलेंगे। अगर उससे ज्यादा मिल रहा है तो मान लेना मामला गड़बड़ है, कहीं पर तुमने एक्स्ट्रा है तुम्हारे पास आर्बिट्रेरी कांस्टेंट, उनको तुम सिंगल में रिड्यूस कर सकते हो। चलिए, तो y is equal to c sec x, ये सॉल्यूशन आपका कहलाता है जनरल सॉल्यूशन। ठीक है बेटा, इस सॉल्यूशन को हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं जनरल सॉल्यूशन। क्लियर है? तो जनरल सॉल्यूशन तो तुमने निकाल लिया, लेकिन क्वेश्चन में तो तुमसे पूछा गया था पर्टिकुलर सॉल्यूशन के बारे में। तो बेटा जी पर्टिकुलर सॉल्यूशन पर अगर हम बात करें तो y is equal to c into में sec x है, तो पर्टिकुलर सॉल्यूशन यहां पर क्या बनेगा, सोचो, दिमाग लगाओ। तो अगर मैं इधर पर फोकस करूं तो कंडीशन गिवन है, पर्टिकुलर सॉल्यूशन वो है जब आर्बिट्रेरी कांस्टेंट ना हो। तो भाई इसके लिए तुमको कंडीशन दे रखा है कि भाई when x is equal to 0, यानी कि when y is equal to 1 x equal to 0, मतलब कि कंडीशन है यहां पर x जब आपके पास, नोट करना, कंडीशन है कि when x is equal to 0, जब x की वैल्यू आपके पास क्या है 0, देन y की वैल्यू आपके पास क्या दे रखी है 1। तो ये इनिशियल कंडीशन है। तो इसको क्या करोगे, अपने इक्वेशन में रखोगे। तो y की वैल्यू 1 पुट कर दी तुमने और यहां पर c इंटू में तुमने लिख दिया sec 0। sec 0 की वैल्यू क्या होती है बताओ, sec 0 की वैल्यू cos 0 की 1, तो sec 0 की भी क्या होगी, 1 ही होगी। तो बेसिकली यहां पर इसकी वैल्यू कितनी आ गई, 1 आ गई, तो c is equal to 1 मिल गया। आर्बिट्रेरी कांस्टेंट की तुम्हें वैल्यू आ गई 1। तो अब बेसिकली तुम यहां पर देखो तो y is equal to, आ जाओ बेटा जी, तो y is equal to c की वैल्यू 1 पुट करोगे तो क्या बन गया बेटा, हाँ जी, तो ये बन गया y is equal to, कहां गए गुरु, वापस आ जाओ, y is equal to sec of x। ये तुम्हारे पास पर्टिकुलर सॉल्यूशन आया। इसको हम क्या बोलेंगे बेटा, इसको बोलेंगे पर्टिकुलर सॉल्यूशन। तो याद रखना अगर क्वेश्चन में इस तरीके से कंडीशन दे दी जाए कि गिवन है कि y इक्वल टू 1 जब x इक्वल टू 0, तो मतलब कि आपको पर्टिकुलर सॉल्यूशन ही निकल के आएगा, क्योंकि इन वैल्यूज की हेल्प से आप आर्बिट्रेरी कांस्टेंट, जो कांस्टेंट आर्बिट्रेरी है, जो रैंडम कोई कांस्टेंट हो सकता है, उसको आप फिक्स कर दे रहे हो, जो कि आपके पास यहां पर c की वैल्यू जो कि हमने सॉल्व करके 1 निकाल ली। ठीक है बच्चा, तो इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व होता है। पर्टिकुलर सॉल्यूशन पूछ ले या जनरल सॉल्यूशन पूछ ले, इनिशियल कंडीशन नहीं होती तो यहीं पर हम मामला रुक जाता, लेकिन इनिशियल कंडीशन थी तो हम पर्टिकुलर सॉल्यूशन तक मूव करके आ गए। क्लियर है?
पक्का समझ में आ गया? ओके, चलो बेटा आगे पर बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है solve the following differential equation one plus y square into में one plus log x into में डीएक्स प्लस में एक्स dy बराबर जीरो। अब इन चीजों को लेकर के कंफ्यूज नहीं होना, सर अब तो समझ ही नहीं आ रहा, one plus y square one plus log x dx x dy, कुछ नहीं। सबसे पहला रूल वेरिएबल सेपरेबल अप्लाई करो। क्या अप्लाई करो? वेरिएबल सेपरेबल। तो क्या कर सकते हैं हम यहां पर, हमने लिख दिया वन प्लस में वाई स्क्वायर, ब्रैकेट में है वन प्लस में आपका लॉग ऑफ एक्स, ओके, ये पूरा प्रोडक्ट में इनटू में dx है और इसको x dy को यहां पर ले आओ तो बन जाएगा माइनस में x dy, ठीक है। ये जो तुम्हारे पास वन प्लस वाई स्क्वायर वाला टर्म है ना, इसको डिनोमिनेटर में ले जाओ और इस x वाले टर्म्स को इधर ले आओ, मतलब कि x x वाले को dx के साथ में ले आओ, y y वाले वेरिएबल्स को dy के साथ में ले जाओ। तो ये बन जाएगा तुम्हारे पास, ध्यान से समझना, वन प्लस में log x अपॉन में x, ठीक है बेटा, इंटू में dx, यहां पर माइनस लिखे रहने दिया और ये लिखा dy और अपॉन में वन प्लस वाई स्क्वायर आ गया। क्या आ गया बेटा? वन प्लस वाई स्क्वायर, ठीक है जी। चलिए अब तुम्हारे पास again f of x dx equal to f y dy का फॉर्म बन गया। क्या बन गया? एफ वाई dy का फॉर्म। क्लियर है? चलो अब इसको सॉल्व करेंगे। ओके, तो सबसे पहले क्या करेंगे, सिंपली आपको एलएचएस और आरएचएस दोनों पार्ट को इंटीग्रेट कर देना है, ठीक है। तो इंटीग्रेशन से पहले थोड़ा सा काम करने की जरूरत यह है कि आप इसको चाहो तो ऐसे लिखो, ठीक है, वैसे तो कोई दिक्कत की बात है नहीं। हाँ जी, यहां पर आप चाहो तो वन प्लस लॉग एक्स को, है ना, आप दोनों साइड पर इंटीग्रेट करना है तो इंटीग्रेटिंग बोथ साइड डायरेक्टली लिख देता हूं। इंटी, वैसे क्वेश्चन तो अब तुमसे बन जाएगा आई थिंक, यहीं तक दिक्कत थी, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड। चलो अब दोनों साइड को तुम इंटीग्रेट कर दो, क्या बनेगा, वन प्लस में आपका लॉग एक्स है ना, अपॉन में तुम्हारे पास एक्स है, इंटू में dx, और यहां पर माइनस को बाहर रख लो और ये बन जाएगा तुम्हारे पास dy अपॉन में वन प्लस में वाई स्क्वायर। चलो लेट सपोज करो यहां पर कि वन प्लस लॉग एक्स तुम्हारे पास क्या है बेटा, t है, तब x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करने पर वन अपॉन एक्स इंटू में dx बराबर क्या मिलेगा बेटा, dt मिलेगा, ठीक है। X के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करोगे तो zero one upon x dt by dx, तो one upon x dx equal to dt। तो ये बेसिकली क्या बन गया, यहां पर ध्यान समझना, ये बन गया तुम्हारा वन प्लस लॉग एक्स मतलब कि t और dx अपॉन एक्स बन गया तुम्हारे पास dt, और इक्वल टू यहां पर माइनस में dy अपॉन में one plus y square is equal to tan inverse y, और प्लस में कांस्टेंट तुमने c ऐड कर लिया, प्लस में कांस्टेंट तुमने c ऐड कर लिया। T dt का मतलब हो गया क्या बच्चों, एक सेकेंड बेटे रुक जाना, अच्छा हमारे पास स्पेस कम बचा इसका मतलब, ठीक है कोई बात नहीं, हम इधर पर लिख देंगे। यहां तक मामला क्लियर, अब कुछ बचा नहीं है, डायरेक्ट देखो टी डी टी का मतलब क्या हुआ, टी स्क्वायर अपॉन में टू, ठीक है, अब प्लस में टेन इनवर्स वाई को इधर पर ले आओ तो लिख सकते हो प्लस में tan inverse y is equal to c, ठीक है। अब t की वैल्यू को पुट कर दो तो t है तुम्हारे पास वन प्लस लॉग एक्स, तो उसको तुम क्या लिखोगे, वन प्लस में लॉग एक्स का होल स्क्वायर बटे में आपके पास टू और प्लस में tan inverse y is equal to c। ये तुम्हारे पास डिफरेंशियल इक्वेशन का जनरल सॉल्यूशन आ गया। बेसिकली कोई इनिशियल कंडीशन गिवन नहीं है तो इसी को हम अपना आंसर लिख करके आएंगे, ठीक है बेटा। ये तुमको जनरल सॉल्यूशन यहां पर निकल करके आ गया। Is it clear? क्या कहते हो, आ गया समझ में? ये तुमको क्या निकल के आया बेटा, जनरल सॉल्यूशन निकल करके आ गया। क्लियर है कि नहीं? जल्दी से फटाफट से लिख करके बता दो। चलो टी की वैल्यू बस पुट कर दी, बाकी कोई दिक्कत की बात नहीं, माइनस था, आरएचएस में लिया है सी, ये तुम्हारे पास और कोई इनिशियल कंडीशन नहीं है, इस वजह से सिर्फ इतनी करें। स्टार जो बना है ना बेटा, ये डिनोट कर रहा है कि प्रीवियस ईयर में आया वो क्वेश्चन है ये, और ये सारे के सारे कौन से फॉर्म है, कौन सा मेथड से सॉल्व करवा रहा हूं, वेरिएबल सेपरेबल। वेरिएबल सेपरेबल क्या कि एफ ऑफ एक्स के साथ में सारे डीएक्स को लिख लो और एफ ऑफ वाई के साथ में डीवाई को लिख लो, और अगर ये इजीली इंटीग्रेबल है तो दोनों साइड का इंटीग्रेट करके आप इजीली सॉल्यूशन निकाल पाओगे। ये तब होता है वेरिएबल सेपरेबल जब तुम इजीली इंटीग्रेट कर पा रहे हो, नहीं कर पा रहे तो और भी अदर मेथड्स हैं, होमोजीनियस है नहीं है, उन चीजों पर बात कर लेते हैं। क्लियर है? चलिए हो गया बेटा, क्लियर है? चलो आ जाओ अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहां पर फिर से कंडीशन दे दिया कि when x equal to one y equal to minus one, initial condition दे दिया। अब इसका मतलब क्या है कि जो सॉल्यूशन आएगा वो पर्टिकुलर सॉल्यूशन आएगा। ऑटोमेटिक क्वेश्चन में बोल दिया कि फाइंड द पर्टिकुलर सॉल्यूशन। चलिए तो x into y into dy by d x equal to x plus two into में y प्लस टू। तो हमारे माइंड में क्या आ रहा है कि भाई हम एक काम करते हैं, वेरिएबल वेरिएबल वाई वाई वाले एक साइड, एक्स एक्स वाले एक साइड। तो क्या लिखेंगे देखना, dy और y साथ में रखा है, y प्लस टू को डिनोमिनेटर में ले आओ, ठीक है। ये आपके पास इसका वेरिएबल सेपरेट कर लिया। इधर पर तुम्हारे पास x प्लस में टू है और अपॉन में तुमने x को ले आए और ये जो dx बटे में बैठा हुआ था इसको इसके मल्टीप्लाई में ले गए, बन गया तुम्हारे पास वेरिएबल सेपरेबल, ठीक है। अप्लाई कर पाओगे तो y अपॉन में y plus two into d y equal to x plus two upon में x। यहां पर तो कोई दिक्कत नहीं है, मुझे लग रहा है कि इधर पर कुछ बच्चों को लग रहा होगा कि sir y upon y plus two कैसे करेंगे, कैसे आएगा, आओ देखते हैं। चलो सबसे पहले integrating both side, integrating बोथ साइड, दोनों साइड को हम क्या करेंगे बेटा, इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है, इंटीग्रेटिंग बोथ दी साइड, दोनों साइड को इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है बच्चा। चलिए तो यहां पर अगर आप देखो तो क्या बनता है, y अपॉन में y प्लस टू इंटू में dy, ठीक है, तो ये बन गया आपके पास y अपॉन में y प्लस टू, ठीक है, इंटू में dy और इक्वल टू ये बन गया इंटीग्रेशन x प्लस टू। चाहो तो तुम इसको थोड़ा सा अलग लिख लो तो तुम्हारे लिए सॉल्यूशन करना देखना आसान हो जाएगा। x को डिवाइड कर लोगे तो आएगा वन प्लस में टू बाई एक्स, ये बन गया, और ये बन गया तुम्हारे पास dx। अब तो आरएचएस वाला पार्ट तो समझ में आ गया, एकदम हलवा है। आरएचएस वाला पार्ट तो हलवा है, एलएचएस वाले पार्ट में कोई दिक्कत नहीं है, सब्स्टिट्यूशन अप्लाई कर लो। तो अगर मैं यहां पर लेट सपोज y प्लस टू को तुम्हारा मान लेता हूं t, तो y के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करने पर यह आएगा तुम्हारे पास one equal to d t upon में dy, मतलब कि जो dy होगा वो dt के बराबर होगा, ठीक है बेटा, dy किसके बराबर, dt के बराबर। तो y प्लस टू को अगर t माना तो यहां से तुम y की वैल्यू t माइनस में टू लिख सकते हो, पक्का। तो बस कर दो यहां पर, तो y की वैल्यू तुम क्या लिख दोगे बेटा यहां पर t माइनस में टू, और y प्लस टू को तुम क्या लिखोगे यहां पर t लिखोगे, ओके, और dy तुम्हारे पास बराबर किसके है बेटा, dt के, तो यहां पर dt बन गया। अगेन इंटीग्रेशन, और ये तुम्हारे पास क्या बन गया, वन प्लस में एक साथ ही इंटीग्रेट करूंगा, एक साथ करता हूं मैं, बीच बीच में नहीं रोक रहा है यहां पर, देखना। तो t minus two upon t d t, one plus में two upon x d x, अब इसको भी अलग अलग कर लो ना, तो बन जाएगा वन माइनस में टू अपॉन टी, ये बन गया dt और इक्वल टू वन प्लस में प्लस में टू अपॉन एक्स, और ये बन गया तुम्हारे पास dx, है ना। कूल, आया समझ में? मौसम आया डर्मी कूल का। <laughs> चलो क्लियर है। तो वन माइनस में two upon t d t is equal to integration one plus में टू अपॉन एक्स डी एक्स। चलो अब यहां पर मामला सुलट गया। इंटीग्रेट करोगे तो ये आएगा तुम्हारे पास t और माइनस में तुम्हारे पास आएगा यहां पर टू लॉग टी, ओके, और इक्वल टू यहां पर आएगा तुम्हारे पास x और प्लस में तुम्हारे पास आएगा यहां पर टू लॉग एक्स प्लस में आर्बिट्रेरी कांस्टेंट, एक सेकेंड रुक जाओ, हाँ जी, प्लस में आर्बिट्रेरी कांस्टेंट सी यहां पर लिख लिया, ठीक है बच्चा। चलो कोई दिक्कत की बात नहीं। तो ये बन गया t माइनस का टू लॉग टी स्क्वायर लिख दिया यहां पर, और इसको लिख दिया हमने x प्लस में लॉग, एक सेकेंड, जब यहां पर पावर में चला गया तो ये टू नहीं बचेगा, तो t माइनस में यहां पर तुम क्या बनोगे, t माइनस में log t square x plus log x square plus में तुमने c लिख दिया।
चलो ठीक है बच्चा, चलो अब इनिशियल कंडीशन दे रखा है तुम्हारे पास कि x इक्वल टू वन। अच्छा रुक जाना, पहली बात जब t के रिस्पेक्ट में आया है तो t की वैल्यू पुट कर दो, तो t की वैल्यू तुमने रखी थी y प्लस टू, तो यहां पर एक काम करो t के प्लेस पर क्या रखोगे y प्लस टू, तो y प्लस टू रखा, ठीक है, तो माइनस में y प्लस टू और माइनस का log y प्लस टू का whole square equal to x plus में log x square plus में आपके पास c। चलो बेटा अब इनिशियल डेटा रखेंगे x equal to one, y equal to minus one, x equal to one, y equal to minus one रख दो यहां पर। तो ये रखा y equal to minus one, तो माइनस वन प्लस में टू माइनस में यहां पर log माइनस वन प्लस में टू का whole square, x equal to one रखोगे, फिर ये बनेगा log वन का होल स्क्वायर प्लस में c प्लस का c, छोटा सा c, आ जाओ, ठीक है। तो ये क्या बन गया minus one plus two, one बचा, माइनस में अब देखना minus one plus two plus का वन, लॉग वन की वैल्यू क्या होती है जीरो, तो ये बन गया जीरो, उसके बाद equal to one, log one का स्क्वायर वन मतलब कि जीरो, तो लॉग वन जीरो, तो ये भी जीरो और प्लस में सी। तो बेटा जी अब देखो यहां पर ये वन ये वन ये भी कैंसिल आउट, सिंपल सा कांस्टेंट सी की वैल्यू तुमको जीरो मिल गई। कांस्टेंट सी की वैल्यू तुमको क्या मिल गई यहां पर, कांस्टेंट सी की वैल्यू तुमको यहां पर जीरो मिल गई। और जैसे ही कांस्टेंट सी की वैल्यू तुम्हें जीरो मिली तो अब तुम्हारे पास जो इसका पर्टिकुलर सॉल्यूशन बना, क्योंकि तुम्हारे पास जनरल सॉल्यूशन क्या आया था, ये आया था, ठीक है। ये जो तुम्हारे पास आया था, आई थिंक इसको मैं एक पेन से हाईलाइट कर देता हूं, ये ठीक है बेटा, ये तुम्हारे पास जनरल सॉल्यूशन था। तो जब c के वैल्यू तुम यहां पर जीरो रखोगे तो बन जाएगा कि तो पर्टिकुलर सॉल्यूशन, पर्टिकुलर सॉल्यूशन क्या बनेगा, ध्यान समझना, रख दो वैल्यू यहां पर, तो y प्लस टू, ठीक है बेटा, और यहां पर माइनस में log y प्लस टू का होल स्क्वायर, ठीक है बच्चा, और इक्वल टू x प्लस में log x का होल स्क्वायर, बस ये तुम्हारे पास आंसर आ गया, ठीक है। इतना ही आंसर तुम लिख करके आ जाओगे, ज्यादा सिंप्लीफाई करने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है, इस तरीके से कर लो, ठीक है बच्चा। ये तुम्हारे पास आ गया, ये क्या कहलाएगा तुम्हारा, ये कहलाएगा पर्टिकुलर सॉल्यूशन, क्योंकि अब इसमें तुम्हें कहीं पर भी कोई भी आर्बिट्रेरी कांस्टेंट नहीं मिलना, कोई arbitrary constant C A B कुछ नजर आ रहा है, कुछ भी नजर नहीं आ रहा, तो ये तुम्हारा आंसर आ गया। क्लियर है, हो गया बच्चों, तो ये तुम्हारा कंप्लीट होता है, नोट कर लेना फटाफट से, ठीक है। चलिए डन, आगे बढ़ते हैं, अगला question, find the general solution. Obvious है कोई इनिशियल कंडीशन नहीं तो जनरल सॉल्यूशन पूछ रहा है। Dy by dx equal to one minus cos x upon में वन प्लस कॉस एक्स। चलो वेरिएबल सेपरेबल ये अप्लाई होगा, तो dy तो एज इट इज रख लिया, उसके बाद ये वन माइनस में cos x अपॉन में वन प्लस में cos x, ठीक है, और ये तुम्हारे पास बन गया dx। अब कहोगे सर ये कैसे सॉल्व होगा, ठीक है, देखो cos x के तुम्हारे पास कई फॉर्मूले हैं। Cos x का पहला फॉर्मूला तुम लिख सकते हो वन माइनस में two sine square x by two. दूसरा cos x का तुम फॉर्मूला लिख सकते हो two cos square x by two minus का वन। तो जहां पर तुम्हें वन वन दिख रहा है इसको हटाना है, तो सबसे पहले ये क्या बनेगा, dy equal to one minus में, अब देखना सेपरेट करना है तो cos x की वैल्यू अगर आप ये रखोगे यहां पर तो वन माइनस पहले से है तो बनेगा माइनस वन प्लस में आपके पास two sine square x by two, क्या बनेगा two sine square x by two, okay. और डिनोमिनेटर में वन प्लस में cos x है तो यहां पर क्या बन जाएगा two cos square x by two minus का वन इंटू में dx। अब देख सकते हो वन से कैंसिल, ये यहां से कैंसिल, तो क्या बन गया, ये बन गया dy is equal to two sine square x by two, two cos square x by two, तो टू से टू कैंसिल कर दोगे तो बेसिकली यहां पर आएगा तुम्हारे पास tan square x by two into में dx। अब यहां तक मामला आ गया, dy equal to tan square x by two into में dx, वेरिएबल सेपरेबल बखूबी यहां पर यूज में अभी तक आ रहा है, ठीक है। अब लेकिन tan square x by two का डेरिवेटिव तो हमें मालूम नहीं है, तो एक छोटे सा फॉर्मूला तो मालूम है कि sec square x by two minus में tan square x by two equal to क्या होता है, वन के बराबर। तो अगर मैं बात करूं तो tan square x by two को हम क्या लिख सकते हैं, tan square x by two को हम लिख सकते हैं sec square x by two minus का वन। क्या लिख सकते हैं, sec square x by two minus का वन। तो ये बन जाएगा आपके पास dy is equal to tan square x by two के प्लेस पर लिखोगे sec square x by two, ठीक है, माइनस का वन। अब यहां पर dx, अब मामला क्लियर है, अब यहां पर इंटीग्रेशन इजीली अप्लाई किया जा सकता है। Now integrating both the side, यहां पर हमने क्या कर दिया बच्चों, दोनों साइड पर इंटीग्रेशन अप्लाई कर दी, इंटीग्रेटिंग बोथ दी साइड, दोनों साइड पर इंटीग्रेशन आपका अप्लाई कर दिया। अप्लाई करो बच्चों, तो ये बन गया integration of dy equal to यहां पर sec square x by two minus में वन और इसका इंटीग्रेशन। चलिए बेटा, तो dy ऑफ y क्या बनेगा यहां पर, सिंपल सा बनेगा y, और sec square x by two का क्या, क्या बनेगा, सिंपल सा ये बनेगा आपके पास tan x by two, और बेसिकली अगर ध्यान से देखो तो यहां पर वन बाई टू एक्स का कॉफिशियंट है, तो ये एज इट इज डिनोमिनेटर में आएगा वन बाई टू।
है ना, टेन ए एक्स का, sorry sec square a x का इंटीग्रेशन क्या होगा, टेन ए एक्स अपॉन में ए। तो बेसिकली एक्स का जो कॉफिशिएंट है वन बाई टू, वो as it is one by two यहां पर आ गया, और माइनस में यहां पर एक्स आया और प्लस में आपके पास आर्बिट्रेरी कांस्टेंट सी आया। तो अब लास्ट टाइम इसको सिंप्लीफाई करेंगे। अच्छा जी, क्वेश्चन के लिए लाइन खत्म है, कोई बात नहीं, तो हम अपना आंसर यहीं पर लिख सकते हैं। तो आंसर हमारे पास क्या बना बच्चों, y is equal to two times tan x by two, ये कंप्लीट, माइनस में x प्लस में c, ये आपका डन हुआ। ठीक है बच्चों, ये आपका डन हो गया। तो इस तरीके से ये हमारा क्या बना आपका पर्टिकुलर, सॉरी ये बन गया आपके पास जनरल सॉल्यूशन। क्या बन गया बेटा, ये बन गया आपके पास जनरल सॉल्यूशन। ठीक है, चलिए क्लियर है। ये क्या बन गया बच्चों, ये बन गया तुम्हारे पास जनरल सॉल्यूशन। तो y is equal to two tan x by two minus x plus में c, ये तुम्हारे पास जनरल सॉल्यूशन निकल करके आ गया। क्लियर है? हाँ जी बच्चों, चलिए तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आपका होता है। बहुत ही सिंपल है। इंटीग्रेशन अगर आपको आता है तो डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन यानी differential equation one of the easiest part बन जाता है। इजीली आप इसके क्वेश्चंस को कर सकते हैं। जल्दी से फटाफट से एक बार नोट डाउन कर लो, ओके। और ये सेकंड पार्ट भी नोट डाउन कर लो। हो गया बच्चों, डन। चलिए अगला क्वेश्चन बच्चों, solve the following differential equation e to the power x tan y dx plus में one minus e to the power x into में sec square y d y। ठीक है, चलिए आ जाइए, इसको सॉल्व करते हैं। देख करके घबराना नहीं है, देख करके घबराना नहीं, क्वेश्चन बड़े आसान होते हैं उसके, है ना। तो सबसे पहले हमारा आ, काम किस पर जाएगा, जो भी हमारे एक्स एक्स वाले हैं उनको एक साथ रख लो, वाई वाई वाले को एक साथ रख लो। तो ये बन जाएगा e to the power x tan y into में डी एक्स, ठीक है बच्चों, और इक्वल टू माइनस में अगर लेके जाओगे तो फॉर एग्जाम्पल प्लस को इस साइड पर लेके जा रहे हो तो one minus e to the power x, तो मान लो ये कन्वर्ट हो जाएगा e to the power x minus one में, और तो ज्यादा फर्क नहीं आएगा, और ये बन जाएगा सेक स्क्वायर वाई इंटू में डी वाई। चलो बेटा, तो सबसे पहले यहां पर क्या चीज नजर आ रही है, ये जो टेन वाई है इसको यहां पर ले जाओ, ठीक है, और ये जो टर्म दिख रहा है इसको तुम यहां पर लेके आ जाओ, ओके। तो बन जाएगा, तो बनेगा e to the power x into में dx अपॉन में e to the power x minus का वन, क्लियर है ना, इक्वल टू यहां पर है सेक स्क्वायर वाई और ये टेन वाई डिनोमिनेटर में आएगा बेटा, ठीक है बच्चों, और इनटू में आपके पास dy, ये तुम्हारे पास यहां तक कहानी बन गई। हुआ फटाक से वेरिएबल सेपरेबल अप्लाई के तुरंत आगे निकल करके। चलिए अब देखना, अब क्या कर देंगे, दोनों साइड को इंटीग्रेट कर देंगे विद रिस्पेक्ट, दोनों साइड को इंटीग्रेट कर दो। तो Integrating both side, integrating both side, दोनों साइड को क्या करेंगे बच्चा, इंटीग्रेट करेंगे। करो यहां पर इंटीग्रेट, दोनों साइड को करो इंटीग्रेट। तो इंटीग्रेटिंग बोथ दी साइड, तो ये यहां पर क्या बनेगा, e to the power x dx upon में e to the power x minus one, तो ये बन गया e to the power x, वैसे तो एज it is लिखना है, कुछ लिखना नहीं है, e to the power x minus one into में dx और इक्वल टू ये बन गया आपके पास सेक स्क्वायर y अपॉन में आपके पास क्या बन गया tan ऑफ y इंटू में आपके पास dy। चलिए बेटा दोनों में सब्स्टिट्यूशन ही अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, सब्स्टिट्यूशन अप्लाई करना है, चेंज करते हैं पेन और सब्स्टिट्यूशन अप्लाई करते हैं। देखो सबसे पहले यहां पर हमने लिया let e to the power x minus one को t, तो x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करने पर e to the power x dx बराबर आपके पास आएगा dt। तो ये पहला चेंज यहां पर ले लिया, इधर पर ले लो मान लो सेक, इधर पर मान लो हमने ले लिया tan y बराबर मान लो ले लिया आपका u, tan y बराबर u ले लिया, तो y के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करोगे तो sec स्क्वायर y इंटू में dy बराबर आएगा क्या du। यहां पर इसके रिस्पेक्ट में चेंज कर लो, दोनों को अब अलग अलग चेंज करोगे तो ये बन गया तुम्हारे पास e to the power x dx बन गया dt और डिनोमिनेटर में क्या बना e to the power x minus one की वैल्यू t। यहां पर क्या बना simple sec square y dy बन गया तुम्हारे पास du और tan y को तुमने u लिया था तो अपॉन में u। मामला क्लियर है, सिंपल सा। यहां पर इंटीग्रेशन करोगे तो बनेगा log t equal to log u और प्लस में यहां पर लिखोगे log, चूंकि log log चल रहा है तो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट भी हम log के साथ ले लेंगे, तो log t equal to log u plus में log c बन गया। चलिए अब यहां पर t u की वैल्यू पुट कर देंगे तो t बराबर था e to the power x minus one, तो ये बना log e to the power x minus का वन, ठीक है बेटा, और इक्वल टू log u के प्लेस पर हम लिखेंगे आपका tan y, तो ये बन गया tan y। चलिए और यहां पर प्लस में आपके पास log c। क्या यहां पर हमें जनरल सॉल्यूशन निकालना था? हाँ जी बेटा, तो ये आपका जनरल सॉल्यूशन निकल करके आया, ठीक है बेटा, ये आपका क्या आ गया, जनरल सॉल्यूशन निकल करके आ गया। क्लियर है? हमें अब कुछ करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ना तो आपको आर्बिट्रेरी कांस्टेंट को एलिमिनेट करना है क्योंकि पर्टिकुलर सॉल्यूशन की बात नहीं कर रहा, तो ये आपका जनरल सॉल्यूशन आ गया। आप चाहो तो इसको लॉग, है ना, अब कुछ लोग क्या करेंगे, कुछ लोग इसके आगे एक दो स्टेप और भी लिख सकते हैं, जैसे कि log e to the power x minus one है, यहां पर लिख सकते हो log c tan y, क्या लिखोगे, c इंटू में आपका टेन वाई, एक स्टेप ये आ गया। दोनों साइड पर एंटी लॉग ले लो तो e to the power x minus one बराबर में c इंटू में टेन वाई। तो कुछ लोग यहां तक भी आंसर लिख करके आ सकते हैं, तो ये भी सही है बेटा जी और ये भी सही है, दोनों में कोई गलती नहीं है। सिंप्लीफाई करके थोड़ा सा और लिख दोगे तो गड़बड़ नहीं है, ठीक है। सजेशन है कि अगर एग्जाम में कई, कई बार क्या होता है, टीचर्स आंसर रट करके बैठते हैं किसका ना आंसर ये आना चाहिए, बच्चे ने यही लिखा है, तो अब देखो कई बुक्स में अलग होता है, किसी में अलग होता है, ठीक है। तो खैर सिंपलेस्ट फॉर्म पर अगर निकल करके ला सकते हो तो ले आना, अगर निकाल पा रहे हो तो जबरदस्ती मत करना, नहीं निकल पा रहा तुमसे लग रहा है कि नहीं बन रहा है तो जहां तक आया ना उधर पे रुक जाना, ठीक है। जबरदस्ती खींचतानी मचा करके यहां पर गड़बड़ मत करना, ठीक है। ये तुम्हारे पास आ गया e to the power x minus one equal to c tan y, एक ही आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है और क्योंकि डिफरेंशियल इक्वेशन भी फर्स्ट ऑर्डर का था, dy by D x का ही था। क्लियर है? आगे समझ में सबको ओके है पक्का? चलो आगे बढ़ते हैं, एक बार नोट डाउन कर लो इसको। पहला पार्ट बहुत सिंपल है, ठीक है, वेरिएबल सेपरेबल। दूसरा पार्ट इंटीग्रेट करना है तो यहां पर सब्स्टिट्यूशन दोनों साइड पे अप्लाई कर दिया, सिंप्लीफाई करके आंसर निकल करके आ गया। क्लियर है? चलो हाँ जी, अगला क्वेश्चन है find the particular solution of the following differential equation, but question में कोई भी इनिशियल डेटा नहीं गिवन है तो मे बी यहां पर कुछ गड़बड़ है, ठीक है। या तो जब मैं क्वेश्चन को आपके लिए स्निप कर रहा था टेक्स्ट किसी बुक से, तो उस टाइम पर हो सकता है कि इनिशियल कंडीशन मैंने स्निप करना भूल गया हूं, है ना। तो अगर पर्टिकुलर नहीं हमारे पास इनिशियल कंडीशन नहीं गिवन है तो हम यहां पर क्या करेंगे, यहां पर हम सिंपली जनरल सॉल्यूशन निकालेंगे, ठीक है। तो यहां पर पर्टिकुलर के बदले में क्या बोल देता हूं कि इधर पर आप पर्टिकुलर सॉल्यूशन ना निकाल करके जनरल सॉल्यूशन निकालो, ठीक है। पर्टिकुलर सॉल्यूशन तभी बोलता जब इनिशियल कंडीशन गिवन होती, जनरल सॉल्यूशन निकालो, ओके। तो या तो मैं मेरी गड़बड़ हो गई कि मैंने यहां पर स्निप करने में गड़बड़ कर दिया, ठीक है। तो भाई find the general solution of the following differential equation dy by dx equal to 1 plus x square plus y square plus में x square into y square। हाँ जी, ये क्वेश्चन है, अब यहां पर आपको सॉल्व करना है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, स्टार लगा है मतलब कि प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। चलो जी, तो सॉल्व करो, बहुत आसान है, वेरिएबल सेपरेबल ब्रह्मा है, हर जगह अप्लाई होता है। Dy upon dx one plus में एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर अगर कॉमन लोगे तो ये बनेगा वन प्लस में एक्स स्क्वायर, ठीक है बच्चा, देखना तो ये बन गया dy अपॉन में dx इक्वल टू, यहां से वन प्लस में एक्स स्क्वायर तुमने कॉमन निकाल लिया, ठीक है बच्चों, one plus x square common निकालोगे तो ये मान लो वन है तो ये बन जाएगा वन प्लस में वाई स्क्वायर, ठीक है। अब यहां पर अलग अलग कर लो तो ये बन जाएगा तुम्हारे पास dy अपॉन में वन प्लस में वाई स्क्वायर इक्वल टू ये बन जाएगा वन प्लस में एक्स स्क्वायर इंटू में आपके पास dx। अब तो मामला बिल्कुल समझ में आ गया कि dy upon one plus y square equal to one plus x square into में dx। Now integrating both the side, क्या कर देंगे बेटा, दोनों साइड पर हम इंटीग्रेट करेंगे। तो इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, दोनों साइड पर हमने इंटीग्रेट कर दिया, तो क्या बन गया यहां पर इंटीग्रेशन dy अपॉन में वन प्लस में वाई स्क्वायर, ठीक है बेटा, और इक्वल टू आपके पास इंटीग्रेशन वन प्लस में एक्स स्क्वायर इंटू में आपके पास dx बन गया। क्लियर है? इंटीग्रेशन dy अपॉन में one plus y square equal to integration one plus में एक्स स्क्वायर इंटू में आपका dx। यहां तक क्लियर है? चलो अब देखना, दोनों साइड पे इंटीग्रेट करोगे तो ये बनेगा तुम्हारे पास tan इनवर्स y और ये बनेगा तुम्हारे पास कितना, x प्लस में x क्यूब अपॉन में थ्री प्लस में c। तो बेटा जी ये तुम्हारे पास जनरल सॉल्यूशन आ गया। क्या आ गया? ये तुमको जनरल सॉल्यूशन निकल करके आ गया, ठीक है। अब यहां पर मान लो कंडीशन दिया होता कोई कंडीशन कि y equal to one when x equal to minus one या कुछ भी कंडीशन दे देता, तो उन वैल्यूज को यहां पर रखते तो कांस्टेंट c की वैल्यू तुमको निकल करके आ जाती, तो बस कांस्टेंट c की वो वैल्यू पुट कर देते तो वो पर्टिकुलर सॉल्यूशन बन जाता। तो मतलब कि पर्टिकुलर सॉल्यूशन में कुछ करना नहीं है, इनिशियल कुछ कंडीशंस गिवन है कि x इक्वल टू ये तो y इक्वल टू ये, उनकी वैल्यूज को सॉल्यूशन में, जनरल सॉल्यूशन में जाकर के रख देना है। फिर जो कांस्टेंट की वैल्यू आ जाएगी उसको जाकर के जनरल सॉल्यूशन में रखो तो आपके पास एक पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकल करके आ जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए यहां तक क्लियर है, समझ में आ गया सभी को, क्लियर एकदम ओके? चलो बेटा हो गया, यहां तक समझ में आ गया, बिल्कुल ओके है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, solve the differential equation y plus x into में dy by dx equal to x minus y dy upon dx। ठीक है, ये है क्वेश्चन आपका होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन पर बेस्ड। किस पर? होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन पर बेस्ड। आ जाओ, तो सबसे पहले अगर आप यहां पर एक चीज ऑब्जर्व करो तो जो dy by dx वाले टर्म है उनको एक साइड पर ले जाते हैं, तो x dy by dx plus में y dy by dx। ठीक है बच्चा, x dy by dx plus में y dy by dx equal to x minus में आपका y। क्लियर? यहां पर अगर तुम dy by dx को कॉमन लेते हो तो ब्रैकेट में बनता है x प्लस वाई और ये बन गया x माइनस का y। नाउ इसको अगर तुम देखो तो ये बन गया dy by dx equal to x minus y upon में x प्लस वाई। ठीक है बच्चों, ये डिफरेंशियल इक्वेशन कहलाता है तुम्हारे पास होमोजीनियस Homogeneous differential differential equation क्या कहलाता है बेटा? होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन। ठीक है, dy by dx equal to x minus y upon में x plus y, this is called the homogeneous differential equation. Okay, now अब ये होमोजीनियस क्यों कहलाते हैं? अगर तुम ध्यान से देखो तो होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन इसलिए बोले जाते हैं कि इनको हम एफ वाई अपॉन एक्स के फॉर्म पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। मतलब कि कोई differential equation dy upon dx equal to अगर वो एफ वाई अपॉन एक्स के फॉर्म पर लिख सकते हो तो वो आपका होमोजीनियस होता है, है ना। अगर आप ध्यान से देखो तो, या फिर ये बोल सकते हो कि न्यूमरेटर में एक्स और वाई की जो डिग्री है, है ना, टोटल अगर आप डिग्री न्यूमरेटर की देखो और डिनोमिनेटर की देखो, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की डिग्री दोनों की वन वन है। दोनों की डिग्री क्या है बेटा? वन वन है, यहां भी वन यहां भी वन, इसलिए होमोजीनियस है। मतलब कि न्यूमरेटर की डिग्री और डिनोमिनेटर की डिग्री बराबर होनी चाहिए। ऐसा डिफरेंशियल इक्वेशन आपका होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन है। यहां पर x minus Y, यहां पर डिग्री x की वन y की वन, नीचे पर x की वन y की वन, तो this is called homogeneous differential equation. या फिर फॉर एग्जाम्पल ऐसा कोई भी फंक्शन मैं लिख दूं यहां पर आपके पास f x comma y, for example y square upon में एक्स वाई लिखा है, वाई स्क्वायर अपॉन में एक्स वाई, ये भी होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन है, क्योंकि यहां पर y की पावर टू है, लेकिन जब प्रोडक्ट में x और y है तो इनकी कंबाइंड पावर टू काउंट होगी, तो ये भी टू, तो ये भी होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन है। ठीक है बच्चा, चलिए चलो ठीक है बच्चों, अब आ जाते हैं इस पर। हाँ जी, होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन के सॉल्यूशन कैसे करते हैं? यहां पर बच्चों एक कंडीशन याद रखिएगा हमेशा कि जैसे dy by dx minus में x minus y upon x plus y है, यहां पर लेट y को हम एक x का एक फंक्शन मान लेते हैं, y is equal to suppose करो vx है। Y को हम क्या करेंगे, y को हम x का एक फंक्शन मान लेंगे y equal to vx। तो अगर y equal to vx है, x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो तो dy upon dx equal to क्या आएगा, v plus में x into में dv upon में dx के इक्वल आएगा। ठीक है बच्चा, तो dy by dx क्या बनेगा, v plus x into dv by dx। तो यहां पर वैल्यू को पुट कर दो, तो dy by dx बना v plus x into में dv by, sorry dv आएगा ना, v plus x into में dv अपॉन में dx, clear, v plus x into में dv by dx, ये किसके प्लेस पर रखा तुमने, dy by dx, और यहां पर देखना x माइनस में y के प्लेस पर vx, ठीक है, और यहां पर x प्लस y, तो y के प्लेस में vx। चलो न्यूमरेटर से x कॉमन लोगे तो आएगा वन माइनस v, और डिनोमिनेटर से कॉमन लोगे तो x कॉमन लिया तो आ गया वन प्लस में आपका v। ठीक है बच्चों, चलिए x से x कैंसिल आउट, तो ये बन गया तुम्हारे पास क्या, X into में dv upon dx और ये वन माइनस we upon में वन प्लस we, ये प्लस का v इधर जाएगा तो माइनस का v बन जाएगा, ठीक है। यहां पर सिंप्लीफाई कर लो इसको तो बन जाएगा x इंटू में dv अपॉन में dx और ये बना वन माइनस का v, v है बेटा ये, ठीक है। चलो, और ये बनेगा माइनस का v, समझ के चलना बच्चों, ये आपके पास v प्लस में x dv by dx था, यहां पर बना one minus v upon one plus v। तो अगर हम एलसीएम लेते हैं यहां पर, ठीक है, तो ये बनेगा वन माइनस we और ये माइनस में v और माइनस में आपके पास we square, ठीक है, ठीक है, ओके, वन माइनस का वी स्क्वायर अपॉन में आपके पास यहाँ पर आई थिंक कुछ साइन वगैरह की गड़बड़ आ रही है कि चेंज होने चाहिए थे, चेक कर लें एक बार, कहीं पर कुछ गड़बड़ तो नहीं है, एक बार वापस से, ठीक है। X plus y d y by d x चला गया, x माइनस वाई रहा, तो d y by d x common लेंगे तो बनेगा x प्लस वाई, तो ये बन गया d y by d x equal to x minus y upon x plus y, ठीक है। एक बार क्रॉस चेक करते हैं, कुछ नहीं, y इक्वल टू we x आपने पुट किया तो d y by d x equal to v first term, फिर x इंटू में d v by d x as it is आपने यहां पर जाकर के रख दिया, तो v plus x d v by d x equal to यहां पर वैल्यू पुट करी x minus v x, x plus में we x, तो वन माइनस we अपॉन में वन प्लस we, और ये जो प्लस का v था वो इधर पे आ गया, ठीक है। एक बार इसको हम वापस से लिख लेते हैं, हम्म, चलो इसको हम एक बार यहां पर वापस से लिख लें। चलिए, तो ये आपके पास क्या बन गया, ध्यान समझना, ठीक है, ये बन गया x इंटू में dv अपॉन में dx और इक्वल टू यहां पर बना वन माइनस का v अपॉन में वन प्लस में v और ये माइनस का v अलग से आया, ठीक है। चलो इसको सॉल्व करते हैं, तो ये बनेगा x इंटू में dv अपॉन में dx बराबर में यहां पर बना वन माइनस का v। अब देखना यहां पर माइनस का v इंटू में अगर एलसीएम ले लिया तुमने वन प्लस we तो एज इट इज यहां पर आ गया और ये नीचे पर आपका वन प्लस में v रहेगा, ठीक है। तो ये बना x इंटू में dv अपॉन में dx, ये बना वन माइनस का v माइनस में v प्लस में, सॉरी यहां पर माइनस का v स्क्वायर ही आएगा, ठीक है, माइनस v माइनस का v स्क्वायर अपॉन में वन प्लस में v, तो ये बन गया बेटा x इंटू में dv अपॉन में dx इक्वल टू वन माइनस का टू वी माइनस का वी स्क्वायर अपॉन में वन प्लस में v। चलिए जी, अपॉन में वन प्लस में v, चलो अब यहां पर वेरिएबल सेपरेबल अप्लाई कर दो। क्या अप्लाई कर दो? वेरिएबल सेपरेबल। तो क्या बन जाएगा, वन प्लस वी अपॉन में वन माइनस का टू वी और माइनस का वी स्क्वायर, ठीक है, इनटू में आपके पास डीवी, इनटू में आपके पास डीवी, वन प्लस में वी अपॉन में one minus two V minus का वी स्क्वायर और ये डीवी, और यहां पर बनेगा dx अपॉन में आपके पास x। यहां तक का काम बन गया बेटा। चलो अब यहां पर हम क्या अप्लाई करेंगे, एक बार integration both the side, now applying integrating both the side, integrating both side, ठीक है बच्चों, दोनों साइड को हमने क्या किया आपका इंटीग्रेट कर दिया। आ जाओ भाई, तो ये बनेगा तुम्हारे पास वन प्लस में v अपॉन में वन माइनस का टू वी माइनस का आपके पास वी स्क्वायर, ओके, और इनटू में आपके पास dv और यहां पर है आपके पास dx अपॉन में x। अच्छा एक चीज यहां पर देख सकते हो, चलो सबसे पहले अगर मैं वन माइनस में टू वी माइनस में वी स्क्वायर को अगर मैं t सपोज करूं, क्या सपोज करूं t, तो v के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करने पर आएगा माइनस का टू और ये आएगा आपके पास माइनस का टू वी इंटू में आपके पास dv इक्वल टू dt, ठीक है। तो ये बन गया माइनस का टू कॉमन ले लो, तो वन प्लस में v इंटू में dv बराबर dt, तो बच्चा वन प्लस में v इंटू में dv बराबर क्या आएगा, माइनस में dt अपॉन में टू। इसको आप यहां पर पुट कर सकते हो, ठीक है बच्चा। तो वन प्लस में v इंटू में dv बराबर माइनस में dt अपॉन में टू। तो यहां पर अगर आप रखोगे तो एक सेकेंड रुक जाना, तो क्या बना, ये बन गया तुम्हारे पास, एक सेकेंड, चलो एक स्लाइड की कमी पड़ रही है तो मैं एक स्लाइड एक्स्ट्रा इंक्लूड कर लेता हूं यहां पर। चलिए आ जाइए, एक छोटी सी स्लाइड इंक्लूड करेंगे यहां पर ताकि हम कुछ आगे की प्रोसेस यहां पर कर सकें। चलिए चलिए यहां तक हो गया बच्चों। तो ये बन गया आपके पास कितना, integration one plus v d v minus d t by two, तो माइनस को अलग रखा, वन बाई टू अलग रखा और डी टी अलग रखा, ठीक है। और one minus two v minus v square आपके पास टी बन गया equal to d x upon में एक्स, डी एक्स अपॉन में एक्स। चलो अब इंटीग्रेट करो, माइनस का वन बाई टू और ये बन गया आपके पास लॉग टी और इक्वल टू आपके पास लॉग एक्स और प्लस में आपके पास लॉग सी। चलिए ये बन गया minus one by two log t equal to log x plus में आपके पास लॉग सी बन गया, ठीक है। अब अगर आप यहां पर एक सिंपल सा इसको अप्लाई कर लो तो ये आपके पास सॉल्यूशन निकल के आ गया। तो इसको हम क्या लिख देंगे, लॉग चाहो तो लिख सकते हो वन अपॉन में स्क्वायर रूट टी लिख सकते हो, और ये लिख सकते हो लॉग आप यहाँ पर सी एक्स लिख सकते हो। अब एंटी लॉग ले लोगे तो one upon square root T equal to आ जाएगा आपके पास कितना, सॉरी एंटी लॉग ले लोगे तो one upon square root T आ जाएगा आपके पास सी एक्स। टी की वैल्यू आप पुट करेंगे तो टी की वैल्यू थी one minus two V minus का वी स्क्वायर, तो ये बन जाएगा आपके पास वन अपॉन में स्क्वायर रूट टी की वैल्यू है वन माइनस का टू वी माइनस का वी स्क्वायर, ठीक है बच्चा, और इक्वल टू इक्वल टू आपके पास यहां पर है सी एक्स, क्या है सी एक्स, और v की भी वैल्यू आपने कुछ ली थी, v इक्वल टू अगर ध्यान से देखो तो y इक्वल टू we x है, तो v इक्वल टू क्या बनेगा, y अपॉन में x बनेगा, तो ये वैल्यू भी यहां पर जाकर के रखोगे तो ये क्या बनेगा, ध्यान समझना, तो वन अपॉन में स्क्वायर रूट देखना वन माइनस में टू वाई अपॉन में x, ठीक है, माइनस में वाई स्क्वायर अपॉन में एक्स स्क्वायर, ठीक है बच्चा, और इक्वल टू आपके पास बन गया सी एक्स। ये तुमको सॉल्यूशन निकल करके आ गया। चाहो तो एक दो लाइन स्टेप करके और सिंप्लीफाई कर लो, अदरवाइज ये तुम्हारा आंसर बन जाएगा। एक्स स्क्वायर एलसीएम ले लोगे तो वो भी ऊपर आ जाएगा, तो इस टाइप से आपका ये आंसर आया। वन माइनस का two y upon x minus का y square upon x square equal to C x, ये तुम्हारा क्या बना बच्चों, जनरल सॉल्यूशन निकल के आया डिफरेंशियल इक्वेशन को। सॉल्व द डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है। एक बार पूरा का पूरा क्रॉस चेक करो, फिर से समझा देता हूं। सबसे पहले तो इसको होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन में कन्वर्ट किया, dy by dx equal to x minus y upon x plus y. फिर वेरिएबल y को हमने vx से सपोज किया तो dy by dx equal to v plus x dv by dx, इसकी वैल्यू को यहां पर रखा, इस फॉर्म पर आया, इसको सिंप्लीफाई किया, ये फॉर्म बना, दोनों साइड पर हमने इंटीग्रेशन कर लिया, ठीक है, दोनों साइड पर इंटीग्रेट कर लिया, ठीक है। Now one minus two v minus का v square equal to t suppose किया तो माइनस का टू माइनस का two v d v equal to d t minus का टू कॉमन तो one plus v d v equal to d t. Now one plus v d v equal to minus में डी टी अपॉन में टू लिख लिया, ठीक है, तो माइनस का डी टी अपॉन टू तो ये बाहर आ गया और डी टी बाई यहां से तो माइनस का one by two log t log x plus log c. चलिए यहां पर टी की पावर वन बाई टू कर दो माइनस का, तो या तो one upon t square root of t लिख लो और ये लॉग सी एक्स लिख लो। यहां पर one upon square root of t equal to anti log ले लोगे तो बनेगा सी एक्स, और टी की भी वैल्यू पुट करो तो one minus two v minus v square, v की भी वैल्यू पुट करो जो कि था तुम्हारे पास वाई अपॉन एक्स, तो ये वैल्यूज को पुट करके तुमको आ जाएगा, ठीक है बच्चा। चलिए तो ये तुम्हारा क्या कहलाया, ये तुम्हारा कहलाया आपका general solution of that given differential equation. और ये जो मेथड था ये किस टाइप का डिफरेंशियल इक्वेशन था, ये था होमोजीनियस लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। कैसा, होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन था। ओके चलिए आ गया बच्चों, क्लियर है। चलो अब आते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम पर, जो कि है आपका लीनियर differential equation जो मैंने आपसे बोला बहुत इंपॉर्टेंट है, उस पर based question. Cos square x into में dy upon dx plus में y equal to आपके पास क्या है, tan x। क्या बच्चा, चलिए अब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहां पर अगर आप देखो तो गिवन है dy upon dx plus में अगर मैं cos square x से डिवाइड कर देता हूं तो y upon में cos square of x, ठीक है, और इक्वल टू ये बन गया आपके पास tan of x upon में cos square of x। चलो ये जो तुम्हारे पास आया ये किस फॉर्म का डिफरेंशियल इक्वेशन है, तुरंत इसको कंपेयर करो dy by dx plus में p of x into में आपका y जो कि ये है और इक्वल टू आपके पास q of x। चलिए इस फॉर्म का डिफरेंशियल इक्वेशन आपको निकल करके आ गया। Dy upon dx plus में y cos square, y upon में cos square of x equal to tan x upon में cos square of x। Clear है यहां तक, सही है। चलना अब देखो तो यहां से कंपेयर करोगे तो p of x क्या है तुम्हारे पास बेटा, cos square of x है, और यहां पर कंपेयर करोगे तो q of x तुम्हारे पास क्या है बेटा, यहां पर tan x upon में आपके पास cos square of x है। क्लियर है। चलिए तो बस ये लास्ट क्वेश्चन है, ज्यादा रुको मत, है ना, मतलब कि ज्यादा परेशान मत हो, इस क्वेश्चन को करेंगे फिर आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। तो px equal to cos square of x और ये qx equal to tan x upon में cos square of x। Now ये कैसा है, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन, इस फॉर्म का डिफरेंशियल इक्वेशन है, ठीक है बेटा। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर I F, और वो क्या होता है, e to the power जो p of x है, एक सेकेंड, एक चीज गड़बड़ लिखी ना यहां पर, यहां पर बेटा वन अपॉन है ना, तो उसको क्या लिखोगे, वन अपॉन में कॉस स्क्वायर ऑफ एक्स, या फिर चाहो तो उसको सेक स्क्वायर ऑफ एक्स लिख सकते हो, ठीक है, इसको ठीक कर लेना। चलो तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या बना, e to the power p of x, मतलब कि जो आपके पास सेक स्क्वायर ऑफ एक्स है इसका इंटीग्रेशन। तो बेटा जी सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या बनेगा, टेन एक्स, तो e to the power आपके पास टेन एक्स बन गया। तो ये तो तुम्हारे पास इंटीग्रेटिंग फैक्टर आया। अब the solution, the solution of differential equation, the solution of differential equation is given by, note it, y into में इंटीग्रेटिंग फैक्टर, ठीक है बच्चों, y into में if is equal to integration q into में इंटीग्रेटिंग फैक्टर इंटू में dx प्लस में आपके पास c आ गया। ये होता है किस फॉर्म के डिफरेंशियल इक्वेशन का solution, dy by dx plus में p of x into में y equal to q of x का। तो बस इस फॉर्म का है तो उसका जनरल सॉल्यूशन जो होगा वो इस फॉर्म से आएगा। इंटीग्रेटिंग फैक्टर आपने निकाल लिया, अप्लाई कर दो y, इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो गया आपके पास e to the power tan of x। Now q की वैल्यू अगर आप देखो तो q है आपके पास tan x अपॉन में cos स्क्वायर ऑफ x, इसका मतलब है आप चाहो तो इसको लिख सकते हो sec square of x into में आप यहां पर इसको tan of x लिख सकते हो। क्लियर है? तो ये भी यहां पर अप्लाई कर दो तो ये बन गया tan x इंटू में आपके पास sec स्क्वायर ऑफ x। ठीक है, यहां तो तुमने केवल q की वैल्यू अभी तक पुट करी। अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो आया था वो आया था e to the power तुम्हारे पास tan of x, e to the power tan of x into में dx। अब आधे बच्चों को तो लग रहा होगा अरे बाप रे ये कौन सा इंटीग्रेशन आ गया, कुछ नहीं है, हलवा है। क्या है? हलवा है। बढ़िया, आ जाओ। तो y इंटू में e to the power tan of x equal to integration tan x into में sec स्क्वायर x into में e to the power tan x dx plus में c। कुछ नहीं करना बेटा, यहां पर सब्स्टिट्यूशन अप्लाई करो। क्या आपने सपोज किया कि let let tan of x अगर आपके पास t है तो tan x का इंटीग्रेशन क्या बनता है बच्चा, ध्यान समझिएगा, सॉरी डिफरेंशिएशन, ये बनेगा तुम्हारे पास sec स्क्वायर x इंटू में dx बराबर बनेगा आपके पास क्या, dt। ये बन गया आपके पास sec स्क्वायर x इंटू में dx बराबर dt। तो यहां पर अप्लाई करो तो y इंटू में e to the power आपके पास tan x equal to integration. अब देखना बेटा, tan x के प्लेस पर t रखा तो ये बन गया t, sec square x dx बन गया आपके पास dt, और e to the power tan x यहां पर t, तो t इंटू में e to the power t into में dt। अरे वाह, यहां पर फिर से आ गया t into e to the power t into में dt, और प्लस में आपके पास कुछ नहीं है तो प्लस में कांस्टेंट डाल देंगे अब यहां पर c। चलो वैसे अभी इंटीग्रेशन किया है मैंने यहां तक, हाँ सही है, सही जा रहे हैं। अब इसको इंटीग्रेट कर दो तो बेसिकली यहां पर फर्स्ट इंटू सेकंड फंक्शन के प्रोडक्ट का इंटीग्रेशन का फॉर्मूला अप्लाई करोगे तो y इंटू में e to the power tan of x equal to, ठीक है बेटा, इंटीग्रेट करो, आईलेट्स अप्लाई करेंगे। क्या है, t है, e to the power t है, e to the power t को फर्स्ट फंक्शन अगर आप यहां पर सपोज करते हो तो ये क्या बनेगा, इसको अगर तुमने फर्स्ट फंक्शन सपोज किया तो उसको अलग से ले लो, t अलग रखो, ये बन गया e to the power t into में आपके पास dt माइनस में d by dt of t into में integration of e to the power t into में dt और पूरे का इंटीग्रेशन और प्लस में आपके पास c। चलिए तो ये बन गया आपके पास y इंटू में e to the power आपका tan of x equal to t और ये बन गया e to the power t minus में ये क्या बना one e to the power t d t, again e to the power t यहां पर आ गया और प्लस में आपके पास c आ गया। तो बेटा जी ये बन गया y इंटू में e to the power tan of x, यहां पर e to the power t common लोगे तो ब्रैकेट में आएगा t माइनस का वन प्लस में c। अब कुछ नहीं करना, जो t सपोज किया था वो है आपका tan of x, तो t के प्लेस पर tan of x रख दो, तो ये बन जाएगा तुम्हारा y इंटू में e to the power tan of x equal to e to the power यहां पर बन गया तुम्हारे पास tan of x into में यहां पर लिख लोगे tan of x माइनस का वन और प्लस में आपके पास c। चाहो तो दोनों साइड पर e to the power tan x है, दोनों को कैंसिल आउट कर लो तो आपका आ जाएगा। तो बेसिकली ये आपके पास जनरल सॉल्यूशन निकल करके आ गया। ठीक है बच्चा, ये तुम्हारे पास क्या आ गया, इसका जनरल सॉल्यूशन। क्लियर है? तो बेसिकली इस टाइप के जितने भी इंटीग्रेशन वाले क्वेश्चन आते हैं, यानी कि इस टाइप का जो क्वेश्चन बनता है dy by dx plus में px of y equal to qx, तो सबसे पहले स्टेप नंबर वन जो आपको करना है वो ये कि इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना है जो कि बराबर होगा e to the power integration p dx के। ठीक है, p यहां पर ये वाला y का कॉफिशिएंट, और दूसरा सॉल्यूशन सीधे जो आप लिखोगे वो सॉल्यूशन क्या होगा, सिंपल सा y इंटू में इंटीग्रेटिंग फैक्टर और यहां पर q ऑफ x जो फंक्शन है और अगेन इंटीग्रेटिंग फैक्टर इंटू में dx प्लस में आर्बिट्रेरी कांस्टेंट c, ये आपका सॉल्यूशन बनता है। बस इसको अप्लाई करो और आपका इंस्टेंट आंसर निकल के आएगा। ठीक है बच्चों, ये आपका कंप्लीट होता है इस तरीके से डिफरेंशियल इक्वेशन का वन शॉट रिवीजन। ठीक है, अब इस टाइप के जितने भी क्वेश्चंस हैं एक बार उनकी प्रैक्टिस और कर लेना। ठीक है, आपका ये चैप्टर फिनिश है और इसके इस टाइप के पैटर्न के अलावा कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में और नहीं बनेगा, इस बात की भी गारंटी है। चलिए तो बच्चों ये one shot revision I hope आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा। तो ऐसे ही बाकी के चैप्टर्स के भी वन शॉट आपको मिलते रहेंगे। एग्जाम को टाइम है अभी, तो जो बाकी के पेपर्स हैं उनको भी साथ के साथ प्रिपेयर करते चलना। ठीक है, क्योंकि एक में मार्क्स आने से कुछ नहीं होता, बाकी सब में मार्क्स आने जरूरी है। ठीक है बच्चों, तो मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye, take care to all of you.